So hello all my dear students of CA Inter, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं हमारा तीसरा रिवीजन। हमने पहले ही पीजीबीपी और कैपिटल गेन जैसे महान और बड़े टॉपिक को ऑलरेडी रिवाइज कर दिया है। आज हम लोग तीसरे बड़े टॉपिक पे धावा बोलने वाले हैं, वो है सैलरी। तो चलिए without wasting any further time, ज्यादा भाषण दिए बगैर let us start with the revision, not revision, with a comprehensive revision on the chapter of salary. तो सबसे पहले हम लोग चार्जिंग सेक्शन के बारे में बात करेंगे। सैलरी का चार्जिंग सेक्शन दिया गया है सेक्शन 15 के अंदर, और चार्जिंग सेक्शन आपको यह बताता है कि कब आपको इस पर्टिकुलर हेड में आना है। तो सबसे पहले इस हेड में आने के लिए एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप होना जरूरी है। अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप है तो आप इस हेड में आ सकते हो, अदरवाइज इस हेड में आना आपके लिए पॉसिबल नहीं है। दूसरी चीज, सैलरी क्या बेसिस पे टैक्स होती है, ड्यू बेसिस या receipt basis, whichever is earlier. अगर पहले अक्रू हो गया तो अक्रू बेसिस पे चार्ज होगा, पहले रिसीव हो गया तो फिर रिसीट बेसिस पे चार्ज होगा, which ever is earlier. अच्छा, एम्प्लॉयर कौन होगा? एम्प्लॉयर कोई भी हो सकता है, एम्प्लॉयर इंडिविजुअल हो सकता है, एचयूएफ हो सकता है, फर्म हो सकता है, एलएलपी हो सकता है, गवर्नमेंट हो सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट हो सकता है, स्टेट गवर्नमेंट हो सकता है, लोकल बॉडी हो सकती है, कोई भी हो सकता है, ठीक है। एम्प्लॉयर इंडिया में भी हो सकता है, एम्प्लॉयर इंडिया के बाहर भी हो सकता है, लेकिन एम्प्लॉय हमेशा इंडिविजुअल होना चाहिए, ये चीज दिमाग में रखना। एम्प्लॉय हमेशा इंडिविजुअल रहेगा। एम्प्लॉय फुल टाइम हो सकता है, पार्ट टाइम हो सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एम्प्लॉय का इंसान होना बहुत जरूरी है, ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप का मतलब क्या है? दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस है। एम्प्लॉयर एक मालिक है, एम्प्लॉय एक नौकर है। एम्प्लॉयर का मालिक, मालिक का नौकर के ऊपर कंट्रोल रहेगा। मालिक बताएगा नौकर को when to do, what to do, how to do, सब कुछ मालिक बताएगा, उस हिसाब से नौकर काम करेगा, उसी को बोला जाता है व्हाट सैलरी, और कुछ नहीं। Now foregoing of salary, क्या मैं अपनी सैलरी किसी को त्याग कर दूंगा तो क्या मेरे को सैलरी पे टैक्स लगना माफ हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। सैलरी एक बार आपने कमा लिया, उसके बाद आप किसी को त्याग कर देते हो, वो आपका पर्सनल हेडेक है, वो त्याग करो या जो करना है करो, पहले टैक्स भरो, उसके बाद जिसको फोरगो करना है करो, जिसको ध्यान देना है दो, आपकी मर्जी, ठीक है। Next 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 next. लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर मैं त्याग करता हूं as per the central government voluntary surrender of salary exemption from taxation act 1961, उस कानून के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट को सरेंडर करता हूं तो वो मेरे हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगा। चेक कर लीजिए प्लीज, तब जाके टैक्स नहीं लेंगे। बड़े चालाक है लोग, हाँ, ऐसे किसी को त्याग करूंगा तो टैक्स लेंगे, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को जाके त्याग करूंगा तो टैक्स नहीं लेंगे। अब नीचे कुछ एग्जाम्पल से आपको पता लगाना है, ये सैलरी में आएगा या ये हाउस या, या कैपिटल या पीजीबीपी में आएगा या आईएफओएस में आएगा। सबसे पहले मैं कॉलेज में नौकरी करता हूं, मुझे वहां से सैलरी मिलती है तो ये सैलरी में आएगा। अब यूनिवर्सिटी वाले ने मुझे पेपर चेक करने बोला या पेपर सेट करने बोला, अब वो मैं यूनिवर्सिटी वाले का एम्प्लॉय नहीं हूं तो वो मेरे लिए इनकम फ्रॉम अदर सोर्स माना जाएगा, ठीक है। पार्टनरशिप फर्म से जो मुझे रेम्यूनरेशन मिलता है वो मेरा पीजीबीपी माना जाएगा, ठीक है। और अगर मैं एमपी, एमएलए, एमएलसी हूं, ठीक है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एक्सेट्रा हूं, वहां से मुझे को कुछ मिल रहा है, गवर्नमेंट से कुछ मिल रहा है, तो वो मेरा इनकम फ्रॉम अदर सोर्स माना जाएगा। और अगर मैं डायरेक्टर हूं तो डायरेक्टर में क्या कैपेसिटी में डायरेक्टर हूं वो चेक करना बहुत जरूरी है। अगर एम्प्लॉय के कैपेसिटी में हूं तो सैलरी में जाएगा, और ओवर एंड अबव एम्प्लॉय, अगर मैं एम्प्लॉय के बियॉन्ड जाकर कुछ काम कर रहा हूं जो जनरली एम्प्लॉय नहीं करेगा, तो उस केस में वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स माना जाएगा। ठीक है, चेक कर लो, ये अलग-अलग केसेस है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अलग-अलग हेड ऑफ इनकम में ये काम आने वाले हैं डेफिनेटली। उसके बाद सैलरी का कैलकुलेशन कैसे होता है, ये फॉर्मेट तो सबको पता ही है, इसमें क्या बताने जैसा है। सैलरी आएगा, फिर अलाउंसेस आएंगे, फिर परक्विजिट्स आएगा, ये आपकी ग्रॉस सैलरी हो जाएगी, उसमें से आपको कुछ डिडक्शंस मिलेंगे और उसके बाद जो अमाउंट आएगा वो आपका सैलरी होगा। वो कभी नेगेटिव नहीं हो सकता है, वो हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा, हमेशा पॉजिटिव रहेगा, हमेशा पॉजिटिव रहेगा। सैलरी के हेड में कभी लॉस नहीं हो सकता, ये चीज दिमाग में रखना। बाकी चारों हेड ऑफ इनकम में लॉस पॉसिबल है, सैलरी में लॉस पॉसिबल नहीं है। अब इन सब पे हम लोग एक एक करके डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। ये सारे सैलरी का देखो अलग-अलग पूरा ब्रेकअप है, सैलरी में क्या-क्या हो सकता है, बेसिक सैलरी हो सकता है, डियरनेस अलाउंस हो सकता है, कमीशन हो सकता है, वॉलंटरी पेमेंट हो सकता है, वॉलंटरी रिटायरमेंट हो सकता है, पेंशन वेंशन, ये वो चौदह पंद्रह अलग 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 कंपोनेंट है सैलरी के अंदर, उन सब पे एक एक करके अभी हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं बेसिक सैलरी पे। बेसिक सैलरी क्या होता है? बेसिक सैलरी जो होता है वो सबसे बेसिक होता है, वो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सैलरी है, वो सबसे मिनिमम चीज है जिसके लिए आप काम करने जाते हो, वो हमेशा आपके हाथ में टैक्सेबल होगा, हमेशा हमेशा हमेशा। ऑब्वियसली उसमें कोई दो राय नहीं है, उसमें कोई एग्जेम्पशन का सवाल ही नहीं उठता है। सेकंड, डियरनेस अलाउंस का क्या सीन है सर? डियरनेस अलाउंस भी आपके हाथ में हमेशा टैक्सेबल होगा। डियरनेस अलाउंस दो किस्म के होते हैं, एक डीए इन टर्म्स होता है, डीए नॉट इन टर्म्स होता है। डीए इन टर्म्स, अ, कुछ जगहों पर काम आता है, डीए नॉट इन टर्म्स कुछ जगहों पर काम आता है। वो कहां काम आता है आज आगे जाकर हम लोग देख लेंगे। अब क्या ये दोनों टैक्सेबल है? यस, डीए इन टर्म्स भी टैक्सेबल है, डीए नॉट इन टर्म्स भी टैक्सेबल है। सैलरी के स्टेटमेंट में दोनों को लिख दो आंख बंद करके। सर एग्जाम में कुछ दिया नहीं है तो क्या अज्यूम करना है? कुछ भी अज्यूम कर सकते हो, डीए इन टर्म्स भी अज्यूम करते हो, डीए नॉट इन टर्म्स भी अज्यूम कर रहे हो, जो भी अज्यूम कर रहे हो नीचे नोट लिख दो कि कुछ दिया नहीं इसलिए हम इसको, इसको नॉट इन टर्म्स, या कुछ दिया नहीं इसलिए हम इसको इन टर्म्स अज्यूम कर रहे हैं। अब डीए इन टर्म्स के कुछ और नाम भी है एग्जाम के अंदर, वो नाम भी आएंगे तो समझ लेना डीए इन टर्म्स ही है, जहां पर ऐसा लिखा, लिखा रहेगा DA which forms part of pay, या ऐसा लिखा रहेगा DA which forms part of retirement, DA which forms part of pay, DA which forms part of retirement. अगर ऐसे शब्द लिखे गए तो समझ लेना ये भी डीए इन टर्म्स ही है। Next, commission, all kind of commission are taxable. देखो कमीशन दो किस्म के होते हैं, एक तो फिक्स्ड कमीशन हो सकता है इतना सौ रुपया, दो सौ रुपया, पांच सौ रुपया, हजार रुपया। एक हो सकता है परसेंटेज ऑन टर्नओवर, टर्नओवर के ऊपर आपका परसेंटेज, फिक्स परसेंटेज टर्नओवर हो सकता है और फिक्स्ड अमाउंट टर्नओवर हो सकता है, दो, अ, फिक्स्ड अमाउंट कमीशन हो सकता है। दोनों किस्म के कमीशन आपके इनकम टैक्स में क्या है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, be very careful. Next, voluntary payment क्या होता है? वॉलंटरी पेमेंट मतलब एम्प्लॉयर ने ऐसे ही आपको खुशी से कुछ दे दिया तो वो पूरा टैक्सेबल है, ठीक है। एम्प्लॉयर अगर आपको खुशी से ऐसे कुछ भी देता है तो वो टैक्सेबल है आपके हाथ में, लेकिन दो केस में टैक्सेबल नहीं है। अगर एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है और एम्प्लॉयर उसके विडो को, उसकी विधवा को पैसा देता है तो वो उसके हाथ में टैक्सेबल नहीं है। या अगर एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है, इंजरी हो जाती है और उसके गवर्नमेंट एम्प्लॉय के ex gratia payment made by the government to its employee upon death और इंजरी ऑफ द एम्प्लॉय, या तो, अ, गवर्नमेंट का कोई एम्प्लॉय है उसकी डेथ हो जाती है, इंजरी हो जाती है, उसके लिए एक्स ग्रेशिया मतलब एक लमसम अमाउंट देता है तो उस पर भी टैक्सेबल नहीं है, वो भी टैक्स नहीं लगेगा। अब ये voluntary payment actually income tax law में ऐसा स्पेसिफिकली कहीं लिखा नहीं है, बट अलग-अलग सर्कुलर और सीबीडीटी के नोटिफिकेशन है जिसमें ये बातें की गई है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग यहां से हमारा असली डिस्कशन शुरू हो जाएगा।
वीआरएस का पैसा मिला सर, उसका क्या होगा सर? वीआरएस का जो भी पैसा मिलेगा उसमें से कुछ पोर्शन गवर्नमेंट क्या करती है, एग्जेम्प्ट कर देती है, ठीक है। अब कितना एग्जेम्प्ट करती है गवर्नमेंट, बोलती है lower of the four exempt कर देंगे। लोअर ऑफ द फोर में सबसे पहले क्या है, जितना भी एक्चुअल वीआरएस का पैसा मिला। वीआरएस क्या होता है, आपको वॉलेंटरीली रिटायरमेंट लेना है, आपकी उम्र अभी बावन साल है, फिफ्टी टू ईयर्स है, रिटायरमेंट की एज आई नहीं है, लेकिन आप सोच रहे हो यार बहुत कमा लिया, छोड़ो यार आराम करेंगे घर पे, तो आपने वॉलेंटरी रिटायरमेंट ले लिया तो कंपनी आपको पैसा देती है, उसको बोला जाता है वीआरएस, और कुछ नहीं। तो वीआरएस में गवर्नमेंट ने बोला lower of the four exempt कर देंगे। सबसे पहले जो एक्चुअल मिला वो लिख लो, उसके बाद मैक्सिमम पांच लाख रुपया, उससे ज्यादा तो एग्जेम्प्ट नहीं करने वाले। उसके बाद अभी आपको सैलरी पता लगाना पड़ेगा, सैलरी के ऊपर सब डिपेंडेंट है। सर इस सेक्शन के अंदर सैलरी का मतलब क्या है? देखो सैलरी का मतलब सेक्शन टू सेक्शन बदल सकता है, ठीक है। सर इस सेक्शन में सैलरी का मतलब क्या है? इस सेक्शन में सैलरी का मतलब है basic plus DA in terms, DA in terms और सिर्फ कमीशन ऑन टर्नओवर, मतलब परसेंटेज वाला कमीशन, फिक्स्ड अमाउंट वाला कमीशन यहां पर मत लेना प्लीज, और डीए इन टर्म्स लेना, डीए नॉट इन टर्म्स भी मत लेना। Be very careful. सैलरी का डेफिनेशन आपको गौर से देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि वहीं पर इंस्टीट्यूट पूरा का पूरा खेला करने वाला एग्जाम के अंदर, ठीक है। Be very careful. तो पॉइंट नंबर वन क्या है, एक्चुअल वीआरएस जो मिला। पॉइंट नंबर टू क्या है, मैक्सिमम अमाउंट कितना आपका एग्जेम्पशन होने वाला है, पांच लाख। पॉइंट नंबर थ्री, जो भी सैलरी पर मंथ लेना है उसको तीन महीने से कंप्लीट करना है, उसको मल्टीप्लाई करना है number of years of completed service, कितने साल आपने कंप्लीट किए। फ्रैक्शन इग्नोर कर दो। फ्रैक्शन इग्नोर करने का मतलब अगर बीस साल और तीन महीने काम किया है तो बीस साल लो, बीस साल और ग्यारह महीने काम किया है तो भी बीस साल ही लो। फ्रैक्शन को कंप्लीटली इग्नोर करना है आपको, कितना भी फ्रैक्शन है वो आपको इग्नोर कर देना है। Last but not least, salary per month into number of balance months of service. Salary per month into जितने महीने बचे आपके रिटायरमेंट के। देखो आप रिटायरमेंट लेने के, रिटायरमेंट की एज के पहले रिटायरमेंट ले रहे हो, तो जितने महीने बचे multiplied by salary per month, वो आपका पॉइंट नंबर डी हो जाएगा। Which ever is lower वो आपका क्या बन जाएगा, वो आपका बन जाएगा एग्जेम्पशन, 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 ठीक है। अब बात करते हैं पेंशन की। Pension is exempt under section ten ten A. अब पेंशन के अंदर सबसे पहले आपको पेंशन की कैटेगरी समझनी पड़ेगी। दो किस्म की पेंशन है, एक है अनकम्यूटेड पेंशन और एक है कम्यूटेड पेंशन। अनकम्यूटेड मतलब क्या होता है sir? Periodic pension, monthly pension, हर महीने मिलने वाली पेंशन। देखो वो सबके हाथ में टैक्सेबल है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, सबके हाथ में टैक्सेबल है अनकम्यूटेड पेंशन। अब कम्यूटेड पेंशन क्या है? कम्यूटेड पेंशन डिपेंड करता है, गवर्नमेंट को मिलता है तो ट्रीटमेंट अलग है, नॉन गवर्नमेंट को मिलता है, प्राइवेट एम्प्लॉय को मिलता है तो ट्रीटमेंट अलग है। कम्यूटेड पेंशन गवर्नमेंट को मिलेगा तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। देखो गवर्नमेंट जमाई राजा दामाद जी को पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट है। क्लास में हम लोग डिस्कस करते थे गवर्नमेंट एम्प्लॉय कौन है, सरकार का दामाद है और कौन है, तो उसके हाथ में पूरा पूरा एग्जेम्प्ट है, पूरा पूरा एग्जेम्प्ट है। नॉन गवर्नमेंट को मिलेगा तो उसमें आपको एक और चीज चेक करना है, वो अमीर है या गरीब है, एम्प्लॉय अमीर है या गरीब है। हमने कैसे पता लगाते थे? एम्प्लॉय को ग्रेजुएटी मिलता है तो अमीर है, ग्रेजुएटी नहीं मिलता है तो वो गरीब है। ग्रेजुएटी मिलता है कि नहीं मिलता है उस पर डिपेंड करता है। अगर मिलता है तो one third of total pension exempt होगा, वन थर्ड मतलब ज्यादा कम एग्जेम्प्ट होगा, और अगर वो गरीब है ग्रेजुएटी नहीं मिलता है तो फिर ज्यादा एग्जेम्प्ट होगा, फिर आधा आधा पेंशन उसका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब जब एग्जेम्पशन ले रहे हो ना तो बहुत केयरफुल रहना, यहां पर लिखा है one third of total pension Half of total pension. Total pension का मतलब क्या होता है? टोटल पेंशन जब लोगे ना आप तो उसमें टोटल लेने का, कम्यूटेड भी लेने का, अनकम्यूटेड भी लेगा। इंस्टीट्यूट क्या देगा आपको? इंस्टीट्यूट आपको कम्यूटेड का बोलेगा 3 लाख रुपया है और बोलेगा कम्यूटेड 60% है। तो अगर कम्यूटेड 3 लाख है और कम्यूटेड 60% है तो टोटल कितना आएगा? डिवाइड करने का 60% से। बहुत अच्छे से देखना, इसको सुनना, अपने इसमें क्लास में क्वेश्चन भी किया है बहुत सारे, तो आपको उसको डिवाइड करके टोटल पता लगाना पड़ेगा कि कम्यूटेड प्लस अनकम्यूटेड मिलाकर टोटल कितना होगा, उसका 1/3 और उसका हाफ लेना है, ठीक है। लास्ट बट not least यहां पर जो है कि अगर आप नेशनल पेंशन स्कीम में पैसा डालते हो तो जब भी पैसा विड्रॉ करोगे तब जाकर आपका उसमें से 60% एग्जेम्प्ट हो जाएगा और 40% क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। ये आगे जाकर हम लोग 80 सीसीडी के अंदर देख लेंगे, चेक कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट पार्ट, और जो आपके सैलरी चैप्टर का सबसे बड़ा पार्ट है and that is provident fund. सबसे पहले प्रोविडेंट फंड के चार टाइप होते हैं, जैसे कि आप बोर्ड पे देख सकते हो, statutory provident fund, recognised provident fund, उसके बाद अनरिकग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड और उसके बाद पब्लिक प्रोविडेंट फंड। अब इन चारों के बारे में अपने को अलग-अलग एंगल से डिस्कशन करना है। देखो सबसे पहले इन चारों के अंदर हमको ये पता लगाना है कि एम्प्लॉयर जो हर साल कंट्रीब्यूट करता है उसका क्या ट्रीटमेंट है, पॉइंट नंबर 1। उसके बाद जो एम्प्लॉय हर साल अपनी जेब से कंट्रीब्यूट करता है उसका क्या ट्रीटमेंट है। उसके बाद साल के एंड पे जो कंट्रीब्यूशन किया उसका जो इंटरेस्ट जमा हो रहा है, अक्रू हो रहा है, उस अक्रूड इंटरेस्ट का क्या ट्रीटमेंट है। तो ये तीन चीज हो गई, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन और साल के एंड पे जो इंटरेस्ट जमा हो रहा है उसका क्या ट्रीटमेंट है। अब चौथी चीज, जब मैच्योरिटी पे पैसा मिलेगा तो मैच्योरिटी पे चार चीज मिलेगी, एक एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, एक एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन, एक एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट। तो उन चारों का मैच्योरिटी पर जब पैसा लमसम मिलेगा तो उस टाइम पे क्या ट्रीटमेंट होगा। तो अब मैं चारों पे एक एक करके डिस्कशन करूंगा, चारों इकट्ठा नहीं करने वाला हूं। तो उसके लिए मैंने बोर्ड पे आप लोगों के लिए चार्ट बनाया जो मैंने आपको क्लास में भी लिखवाया था, अगर आपको याद है तो, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड के बारे में बात करेंगे एक एक करके। पहले करंट ईयर की बात करेंगे, फिर मैच्योरिटी की बात करेंगे। करंट ईयर एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है करंट ईयर में उसका क्या होता है, वो एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है, ठीक है। एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है उसका एम्प्लॉय एटीसी के अंदर डिडक्शन ले सकता है। जैसे कि यहां पर देख सकते हो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन एटीसी के अंदर वो ले सकता है, ठीक है। अब साल खत्म होने पर जो इंटरेस्ट जमा हो जाएगा, इंटरेस्ट तो दोनों पे जमा होगा, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पे थोड़ा इंटरेस्ट जमा होगा, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन पे थोड़ा इंटरेस्ट जमा होगा, उस इंटरेस्ट का क्या होगा? तो इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट है, जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट है वो एग्जेम्प्ट है, और जो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट है उसके ऊपर थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन है। अगर उस एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन उस फंड के अंदर, उस स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में सिर्फ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है, सिर्फ कौन कंट्रीब्यूट करता है? एम्प्लॉय। तो अगर एम्प्लॉय 5 लाख रुपए तक कंट्रीब्यूट करता है तो एग्जेम्प्ट है, 5 लाख के ऊपर कंट्रीब्यूट करता है तो फिर 5 लाख के ऊपर जो कंट्रीब्यूट करता है उतना इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर 7 लाख रुपए एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट कर रहा है तो 2 लाख रुपए पर जो इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल होगा, बाकी टैक्सेबल नहीं होगा at the end of the year. लेकिन अगर उस फंड के अंदर दोनों कंट्रीब्यूट करते, एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करता है, एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है, तो 2.5 लाख रुपए तक का जो कंट्रीब्यूशन है वो माफ है।
ढाई लाख के ऊपर जो कंट्रीब्यूशन होता है, यहाँ पर जैसे अगर चार लाख रुपया कंट्रीब्यूट कर रहा है तो फिर ढाई लाख रुपए तक का जो भी इंटरेस्ट है वो माफ होगा। ढाई लाख के ऊपर जो भी इंटरेस्ट होगा वो करंट ईयर में 23-24 में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। तो बी वेरी केयरफुल, पहला वाला समझ जाओ, आगे का सब कुछ समझ में आएगा। पहला वाला, एम्प्लॉयर जो पहले कंट्रीब्यूट कर रहा है वो एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय जो अपनी जेब से कंट्रीब्यूट कर रहा है वो 80C में उसका चैप्टर 6 में उसको डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, साल के एंड पे जो एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे इंटरेस्ट आता है वो तो आंख बंद करके एग्जेम्प्ट है, उस पे कुछ टेंशन नहीं है, उस पे सोचने का नहीं है। अच्छा, साल के एंड पे जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसका इंटरेस्ट क्या होगा? अगर दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं तो ढाई लाख के ऊपर जो भी इंटरेस्ट आएगा, ढाई लाख रुपए के कंट्रीब्यूशन के ऊपर जो भी इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल होगा, और सिर्फ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है तो पांच लाख रुपए के कंट्रीब्यूशन के ऊपर जो भी इंटरेस्ट आएगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। बी वेरी केयरफुल, ठीक है। अब रिटायरमेंट पे क्या है? रिटायरमेंट पे सब एग्जेम्प्ट है, सब एग्जेम्प्ट, सब एग्जेम्प्ट, सब एग्जेम्प्ट। तो अगर आप पांच दस साल पंद्रह साल बाद आप पैसा विड्रॉ करते हो तो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन भी एग्जेम्प्ट है जो विड्रॉ कर रहे हो, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन भी एग्जेम्प्ट है, इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट है एम्प्लॉयर का, एम्प्लॉय का इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट है स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में। स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में सब एग्जेम्प्ट कर दिया है गवर्नमेंट ने, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं toward the next provident fund, that is recognised provident fund. Sir recognised provident fund में क्या ट्रीटमेंट है? देखो रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है ना वो एग्जेम्प्ट है, लेकिन only up to 12% of salary, पूरा एग्जेम्प्ट नहीं है, सिर्फ 12% ऑफ सैलरी तक एग्जेम्प्ट होगा, पूरा एग्जेम्प्ट नहीं है। देखो स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में तो पूरा एग्जेम्प्ट था, लेकिन यहां पर सिर्फ और सिर्फ 12% ऑफ सैलरी तक एग्जेम्प्ट है। सैलरी का मतलब sir basic plus DA in terms plus percentage वाला कमीशन, ये तीन मिला लोगे तो सैलरी बन जाएगा। तो यहां 12% तक माफ है, 12% के ऊपर साल के एंड पे आपको टैक्स भरना पड़ेगा। एम्प्लॉयर अगर 15% ऑफ सैलरी कंट्रीब्यूट करता है तो 3% पे आपको टैक्स भरना पड़ेगा। सर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन, उसका डिडक्शन वो एटीसी में ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन वो एटीसी में ले सकता है, ठीक है। अच्छा सर, साल के एंड पे जो इंटरेस्ट आएगा सर उसका क्या नाटक है, उसका ट्रीटमेंट भी थोड़ा सा अलग है। यहां पर एम्प्लॉयर का इंटरेस्ट, एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट आ रहा है, जो स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में पूरा माफ था, चेक करना, लेकिन यहां पर सिर्फ साढ़े नौ परसेंट तक माफ है। साढ़े नौ परसेंट से ज्यादा इंटरेस्ट अगर मिल रहा है आपको एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन पे तो वो टैक्सेबल हो जाएगा। मतलब अगर साढ़े बारह परसेंट मिल रहा है तो ढाई परसेंट आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। यहां पर, यहां पर चेक कर लेना करंट ईयर में। अच्छा, एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन पे जो साल के एंड पे इंटरेस्ट जमा हो रहा है, देखो अभी पहले हम लोग साल के एंड की बात कर रहे हैं, मैच्योरिटी की बात बाद में करने का। देखो step by step, employer contribution, employee contribution का क्या होगा, उसके बाद में एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन पे जो इंटरेस्ट अक्रू होगा उसका क्या होगा, फिर मैच्योरिटी की बात करने का एंड में जाकर। यहां पर आपको interest on employee provident fund में दो चीज चेक करना है, एक ढाई लाख और वो पांच लाख वाला कंडीशन तो चेक करना ही है, वो तो चेक करना ही है, चेक करना ही है। और यहां पर आपको साढ़े नौ परसेंट से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, साढ़े नौ परसेंट से ज्यादा होगा तो भी टैक्सेबल है, और अगर ढाई लाख के ऊपर का कंट्रीब्यूशन है, अगर दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं और अगर सिर्फ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है तो पांच लाख रुपए के ऊपर का कंट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा, उसके ऊपर जो भी इंटरेस्ट जमा होगा वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर दो कंडीशन चेक करना है, ढाई लाख पांच लाख क्रॉस होता है उसके ऊपर जो इंटरेस्ट आता है वो भी चेक करना है, अगर वो क्रॉस होता है तो टैक्सेबल हो जाएगा, और साढ़े नौ परसेंट अगर क्रॉस हो जाता है तो भी टैक्सेबल हो जाएगा, फिर भले ढाई लाख क्रॉस नहीं हो, भले पांच लाख क्रॉस नहीं हो, तब भी टैक्सेबल है। तो ये दोनों लिमिट के अंदर रहोगे तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। अच्छा, मैच्योरिटी पर क्या होगा सर, जब पैसा मिलेगा तब क्या होगा? देखो अगर आप पांच साल या उसके बाद में पैसा विड्रॉ करते हो, यहां चेक करना बराबर से, पांच साल या उसके बाद पैसा विड्रॉ करते हो तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, तो कोई टेंशन वाली बात है नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन अगर पांच साल के अंदर विड्रॉ करते हो तो फिर टैक्सेबल होगा। जो भी पहले एग्जेम्प्ट था वो सब अभी आपके हाथ में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल होगा। जो पहले एग्जेम्प्ट था वो टैक्सेबल होगा, जो पहले टैक्सेबल था वो वापस टैक्सेबल नहीं होगा, ठीक है। जो पहले एग्जेम्प्ट था वो वापस से टैक्सेबल हो जाएगा। तो पांच साल के बाद विड्रॉ करते हो तो कोई टेंशन नहीं है, पूरा एग्जेम्प्ट है। पांच साल के अंदर विड्रॉ करते हो तो फिर टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उसमें तीन एक्सेप्शन दिया है, जिसमें अगर पांच साल के अंदर भी विड्रॉ करोगे तो माफ है, माफ है, माफ है, ठीक है। अब आ, वो क्या केस है देखो, एक तो अगर एम्प्लॉय रिटायर हो जाता है ड्यू टू इल हेल्थ, बीमारी की वजह से रिटायर हो रहा है इसलिए पांच साल के अंदर विड्रॉ कर रहा है, तो फिर वो माफ है, उसके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगा। या एम्प्लॉयर का बिजनेस ही बंद हो गया, एम्प्लॉयर का बिजनेस बंद हो गया तो एम्प्लॉय को तो छोड़ना पड़ेगा, वो क्या करेगा, जब तुम्हारा बिजनेस ही पांच साल के अंदर बंद हो गया तो मैं क्या करूं, तो वो केस में भी आप पैसा विड्रॉ करोगे तो आपके हाथ में माफ है। या अगर एम्प्लॉय जॉब छोड़ता है, दूसरे जगह पे जॉब करता है और अपने पुराने मालिक को बोलता है, पुराने एम्प्लॉयर को बोलता है मेरा जो भी पैसा है ना वो नए एम्प्लॉयर को ट्रांसफर कर दो रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, या तो रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में ट्रांसफर करो या तो नेशनल पेंशन सिस्टम अकाउंट में ट्रांसफर करो, ये दोनों में से कोई एक जगह ट्रांसफर कर दो तो चल जाएगा। तो ये तीन केस में अगर आप, आ, पांच साल के अंदर भी पैसा विड्रॉ करते हो तो आपके हाथ में प्रोविडेंट फंड का सारा का सारा पैसा क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा, एग्जेम्प्ट होगा, एग्जेम्प्ट होगा। अब आते हैं हम लोग तीसरे पॉइंट की तरफ, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का क्या होगा इन अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। तीसरा प्रोविडेंट फंड कौन सा है, unrecognised provident fund. Employer contribution exempt है, कोई लिमिट नहीं है, कोई बारह परसेंट का कंडीशन भी नहीं है जैसे आरपीएफ के अंदर था। एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन उसका डिडक्शन अब आपको एटीसी में नहीं मिलता है। अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड का डिडक्शन एटीसी में नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, नहीं मिलता है। अच्छा, साल के एंड पे जो इंटरेस्ट अक्रू होगा वो, वो सब एग्जेम्प्ट है, ये भी एग्जेम्प्ट है, ये भी एग्जेम्प्ट है, ठीक है। एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है। ज्यादा सोचने की आपको जरूरत नहीं है। अच्छा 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 सर, विड्रॉल पे जो पैसा आएगा उसका क्या होगा? अब उसका चार ब्रेकअप करने का, employer contribution, employee contribution, employer contribution का इंटरेस्ट, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट, चार ब्रेकअप करने का। अब देखने का चारों अलग अलग हेड में टैक्सेबल या एग्जेम्प्ट है। सबसे पहले एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन जो आपको मिलने वाला है मैच्योरिटी पे, वो टैक्सेबल अंडर सैलरी। एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन मिलेगा वो एग्जेम्प्ट है। वो काय को एग्जेम्प्ट है? क्योंकि वो पहले क्या था, पहले आपको उसका डिडक्शन नहीं मिला था एटीसी में, इसलिए यहां पर वापस से टैक्स नहीं लगा सकते। हाँ, अगर पहले डिडक्शन मिलता तो यहां टैक्स लगा देते, पहले एटीसी में मना कर दिया था ना, यहां पर चेक करो एटीसी में नहीं मिलेगा इसका डिडक्शन, तो इसलिए यहां पर एग्जेम्प्ट कर दिया। अभी एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पर जो इंटरेस्ट आ रहा है वो सैलरी, तो याद रखना एम्प्लॉयर से रिलेटेड जो भी है वो सब सैलरी में जाएगा, ठीक है। एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन भी सैलरी, उसका इंटरेस्ट भी सैलरी। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन माफ है और एम्प्लॉय का इंटरेस्ट जो है वो इसका इनकम फ्रॉम अदर सोर्स माना जाएगा, चेक कर लो, ठीक है। I hope it is clear to all of you. आपको स्टेप बाय स्टेप जाना पड़ेगा, ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत प्यार से मैंने क्लास में आपको समझाया था, बनाया था और लिखवाया भी था ये सारी चीजें, ताकि आपको ये सारी चीजें अच्छे से क्लैरिटी से समझ आ जाए, ठीक है। अब बात करते हैं आखिरी वाला पीपीएफ अकाउंट। पीपीएफ क्या होता है? पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड, इसमें एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट ही नहीं करता है।
जब एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट ही नहीं करता है तो कोई सवाल ही नहीं उठता है उसके इंटरेस्ट का, उसके कंट्रीब्यूशन का, ठीक है। डायरेक्टली कोई, कोई भी कर सकता है, एम्प्लॉय भी कर सकता है, नॉन एम्प्लॉय भी कर सकता है, बिजनेस वाला भी कर सकता है, एचपी वाला भी कर सकता है, आईएफओएस वाला भी कर सकता है, कोई भी कर सकता है। जो भी इसका कंट्रीब्यूशन करेगा उसको डायरेक्टली एटीसी में डिडक्शन मिलेगा, ठीक है। साल के एंड पे जो इंटरेस्ट अक्रू हो रहा है वो माफ है, ठीक है। मैच्योरिटी पे जो पैसा मिल रहा है वो भी सब माफ है, सब माफ है, सब माफ है, सब माफ है। तो साल के एंड पे भी माफ है, मैच्योरिटी के ऊपर भी माफ है, पूरा का पूरा ये पूरा, आ, आपका, आ, पीपीएफ का इनकम, ठीक है, ये पूरा माफ है। चेक कर लो एक बार, फिर आगे बढ़ते हैं। अब इतना सब कुछ पढ़ने के बाद एक प्रोविडेंट फंड के अंदर एक और पॉइंट है जो आपको ये नोट नंबर थ्री और नोट नंबर फोर समझाएँगे, ठीक है। अब यहाँ पर दो तीन चीज मिलकर एक प्रोविजन बनता है, जैसे recognise provident fund point number one, pension NPS pension point number two और superannuation fund point number three. ये तीनों मिलाकर सुन लो गौर से, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोविजन था, क्लास में भी इसको एक डेढ़ घंटा लगा था समझाने के लिए। ये तीनों मिला के रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड, एनपीएस जो नेशनल पेंशन सिस्टम वाली न्यू पेंशन स्कीम वाली पेंशन है, और आपका अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड, ये तीनों मिलाकर अगर एम्प्लॉयर साढ़े सात, तीनों मिलाकर, तीनों मिलाकर अगर एम्प्लॉयर पूरे साल में साढ़े सात लाख से ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है तो जितना भी एक्सेस कंट्रीब्यूट करेगा वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। सो मान लो मैं एम्प्लॉयर हूं, आप एम्प्लॉय हो, और पूरे साल में मैंने ये तीनों मिलाकर नौ लाख रुपए का कंट्रीब्यूशन किया, तो आपके हाथ में साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर कितना हो गया, डेढ़ लाख रुपए। डेढ़ लाख रुपए आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। ये बोलना चाहता है ये पॉइंट नंबर थ्री, ठीक है, ये पॉइंट नंबर थ्री बोलना चाहता है। अब इसके ऊपर जो इंटरेस्ट जमा होगा, इनकम जमा होगी, इनकम अक्रू होगी, वो भी टैक्सेबल है। और वो निकालने के लिए गवर्नमेंट ने बोला है कि उसके लिए आपको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। तो ये नोट नंबर थ्री आपको बताता है साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर का कंट्रीब्यूशन जो है वो टैक्सेबल है, और नोट नंबर फोर के नीचे जो फॉर्मूला है वो आपको बताता है कि साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर जो कंट्रीब्यूशन हो रहा है उस पर जो इंटरेस्ट जमा होगा वो भी आपके हाथ में क्या है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है। अब वो इंटरेस्ट कैसे निकालोगे, तो फॉर्मूला देखो, taxable perquisite is equal to PC divide by two into R plus PC one plus TP one into R. अब अपने को हर एक चीज का डेफिनेशन पता होना चाहिए। जो टीपी है वो आपका फाइनल आंसर होने वाला है। सबसे पहले पीसी निकालते हैं। सर पीसी में क्या आएगा, साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर का जो कंट्रीब्यूशन है वो पीसी में आ जाएगा। मतलब अगर दस लाख कंट्रीब्यूट किया है एम्प्लॉयर ने तो ढाई लाख रुपए आपका पीसी हो जाएगा, ठीक है। डिवाइड बाय टू तो चलो बहुत इजी है सर, इंटू आर क्या हो जाएगा, तो अभी आर पता लगाते हैं, तो आर का फॉर्मूला है I upon F average. Sir I क्या होगा, आई होगा करंट ईयर का इंटरेस्ट इनकम, इंटरेस्ट इनकम जितना भी आपने करंट ईयर में कमाया वो आपका आई हो जाएगा। सर एफ एवरेज क्या हो जाएगा, एफ एवरेज हो जाएगा तुम्हारे फंड का करंट ईयर के शुरुआत में और करंट ईयर के एंड में क्या बैलेंस था उसका एवरेज ले लो। तो 23 24 चल रहा है तो फर्स्ट अप्रैल 2023 का बैलेंस ले लो फंड का, मतलब तुम्हारे प्रोविडेंट फंड के अंदर कितना पैसा पड़ा हुआ है, और थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 का बैलेंस ले लो, डिवाइड बाय टू कर दो, एफ एवरेज आ जाएगा। तो देखो PC divide by two into R हो गया। अब पीसी वन क्या है sir, PC one, PC one, PC one है कि 2020 के बाद से लेकर अब तक, गौर से सुनना, 2020 के बाद से लेकर अब तक, करंट ईयर को छोड़ दो, 23-24 को छोड़ दो, मतलब 20 21, 21 22, 22 23, ये तीन साल में साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर कितना कंट्रीब्यूट हुआ है। तो ये तीन साल में, तो अगर 2020 से आपका फंड चालू है तो 20 21, 21 22, 22 23, करंट ईयर को छोड़कर बाकी पिछले सालों में आपका ढाई, आ, साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर का कितना कंट्रीब्यूशन है वो चेक करो। अमाउंट और aggregate of amount of employer contribution in excess of 7.5 lakhs commencing on or after 1/4/2020 other than the current year. Current year को छोड़कर पिछले सालों में साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर कितनी बार कंट्रीब्यूट किया है, कितना अमाउंट कंट्रीब्यूट किया है, वो सब इधर लिखने का, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका पीसी वन। और टीपी वन क्या हो जाएगा? टीपी वन हो जाएगा पिछले सालों में आपका टैक्सेबल परक्यूजिट क्या था, पिछले सालों का ये वाला अमाउंट टीपी क्या था, पिछले सालों का टीपी क्या था। अगर कुछ था तो लिखो, अगर ये पहला साल है तो पिछले साल का डेटा तो जीरो आ जाएगा, ठीक है। अगर ये फर्स्ट ईयर है तो पिछले साल का डेटा जीरो आ जाएगा, और अगर ये फर्स्ट ईयर नहीं है, पिछले साल में भी टीपी था, टीपी पे टैक्स भरा था, तो फिर आपको उस हिसाब से उसके ऊपर टैक्स भरना पड़ेगा, चेक कर लो। तो ये इसके ऊपर पूरा का पूरा क्वेश्चन मैंने क्लास में करवाया हूं, आपको जाकर चेक कर लेना, बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, उससे ही आपको ज्यादा बेहतर तरीके से वो समझ आएगा, ठीक है, जाकर चेक कर लेना। आगे बढ़ते हैं next part of salary. Salary का अगला पार्ट क्या है, यहां पर आपका पीएफ का डिस्कशन खत्म होता है। सैलरी का अगला पार्ट है एडवांस सैलरी। तो सैलरी अगर एडवांस में मिलेगी तो टैक्सेबल है, हाँ, salary is taxable on receipt basis और accrual basis whichever is earlier. लेकिन अगर सैलरी के अगेंस्ट एडवांस मिलता है, मतलब कभी-कभी आता है ना, एम्प्लॉय बोलता है साहब मेरे को थोड़ा सा ना आप लोन दे दो, लोन दे दो, अगले महीने की सैलरी से काट लेना, तो वो इस एडवांस अगेंस्ट सैलरी है, तो वो लोन होता है, उस पर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। That is a loan, that is a loan, that is a loan. हाँ, अगर आपको सैलरी एडवांस में मिल रही है तो आपको टैक्स भरना है, लेकिन अगर आपको लोन मिल रहा है जो आपकी आगे की सैलरी से एडजस्ट होगा तो फिर उस लोन के ऊपर आपको टैक्स भरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो लोन है, वो सैलरी नहीं है, ठीक है। Be very careful about it. Next one, next one, next one, retrenchment compensation का कितना एग्जेम्पशन होगा, कितना टैक्सेबल होगा, तो उसके बारे में सेक्शन टेन टेन बी में बोला गया है कि रिट्रेंचमेंट क्या होता है। सबसे पहले कंपनी अपने एम्प्लॉइज को निकाल देती है किसी कारण से, लॉस हो रहा है या कंपनी को अपना बिजनेस कम करना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, कंपनी को एम्प्लॉइज को कम करना है, तो कंपनी वॉलंटरीली अपनी कंपनी से एम्प्लॉइज को निकालती है, उसको बोलते हैं रिट्रेंचमेंट। तो रिट्रेंचमेंट का कितना पैसा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, कितना टैक्सेबल होगा, तो देखो यहां पर गवर्नमेंट ने दो लिमिट दी है, उतना एग्जेम्प्ट हो जाएगा। मैक्सिमम पांच लाख एग्जेम्प्ट होगा, compare with industrial dispute act में जितना बोला है which ever is lower. तो पांच लाख को आपको किससे कंपेयर करना है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के एक अमाउंट से। अब इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट का अमाउंट क्या है वो नीचे दिया गया है, पंद्रह डिवाइड बाय छब्बीस into average salary of last three month, पिछले तीन मंथ का एवरेज सैलरी लेने का, multiplied by number of years of completed year of service. तो क्या करोगे आप, पंद्रह डिवाइड बाय छब्बीस पिछले तीन मंथ का एवरेज सैलरी, जिस मंथ में रिट्रेंचमेंट हुआ वो मंथ छोड़ दो, उसके पिछले तीन मंथ का एवरेज सैलरी लो, मतलब सैलरी लो, डिवाइड बाय थ्री करो, तो average salary of last three months मिलेगा आपको। If fraction is more than six months, fraction more than six months है तो राउंड ऑफ करो, मतलब अगर नंबर ऑफ कंप्लीटेड सर्विस है बीस साल चार महीने तो फिर बीस साल लो, और अगर है बीस साल आठ महीने तो फिर इक्कीस साल कर दो, ठीक है। उस हिसाब से आपको फ्रैक्शन को क्या राउंड ऑफ करना है। सैलरी का मतलब वही है जो अब तक आ रहा है, basic plus DA in terms plus commission on turnover. Commission on turnover का मतलब होता है परसेंटेज वाला कमीशन, अमाउंट वाला कमीशन यहां पर भी मत लेना, मत लेना, मत लेना, बी वेरी केयरफुल। तो ये इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट वाला, अ, जो, अ, फॉर्मूला है वो दिमाग में रखना, पंद्रह बाई छब्बीस into average salary of last three months, पिछले तीन महीने का एवरेज सैलरी आपको लेना है into number of years of completed service, ठीक है। अब आता हूं मैं अगले प्रोविजन की तरफ जो बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के अंदर, इसमें एक अमेंडमेंट भी आया है। सबसे पहले मैंने क्लास में वो चेंज भी करवाया था, ये जो तीन लाख की लिमिट है ना मैक्सिमम, इसको गवर्नमेंट ने अभी भयंकर बढ़ाकर कितना कर दिया है, पच्चीस लाख रुपए कर दिया है। बी वेरी केयरफुल, तो उस हिसाब से मैंने क्लास में चेंज करवाया था, बट स्टिल मैंने यहां पर भी एक बार आपको बता दिया। तो अब जरा ध्यान से सुनना, जो लीव सैलरी होती है, लीव सैलरी क्या होती है सर? लीव सैलरी ये होती है कि हर साल कंपनी आपको कुछ छुट्टियां देती है, लेकिन अब आप वो छुट्टी अवेल नहीं करते हो, मतलब वो छुट्टी लेते नहीं हो। कंपनी ने आपको तीस दिन की छुट्टी दी है पूरे साल में, आपने सिर्फ दस दिन ही छुट्टी दी, बीस दिन की छुट्टी ली नहीं, तो आप बीस दिन का कंपनी से क्या मांग सकते हो, आ, मुआवजा मांग सकते हो, कंपनी से पैसा मांग सकते हो, कंपनी आपको उसका पैसा देगी, ठीक है। तो वो पैसा जो देगी उसका क्या ट्रीटमेंट है, तो अब गौर से सुनना, ठीक है। तो अगर सर्विस में वो पैसा मांगते हो, मतलब एम्प्लॉयमेंट चल रही है, अभी तक आपने रिटायरमेंट नहीं ली है और वो पैसा मांग रहे हो, तो फुल्ली टैक्सेबल है। गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए भी फुल्ली टैक्सेबल है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए भी फुल्ली टैक्सेबल है। तो इन सर्विस अगर लोगे तो fully taxable, fully taxable, fully taxable. अच्छा, अभी अगर मैंने रिटायरमेंट पे लिया तो रिटायरमेंट पे तो रिटायरमेंट पे लिया तो फिर चेक करना पड़ेगा किसको मिल रहा है। गवर्नमेंट एम्प्लॉय को रिटायरमेंट पे मिल रहा है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, उनके लिए फुल्ली एग्जेम्प्ट है, रिटायरमेंट पे फुल्ली एग्जेम्प्ट है गवर्नमेंट एम्प्लॉय को। और प्राइवेट एम्प्लॉय को, प्राइवेट एम्प्लॉय को लोअर ऑफ द फोर, ये जितना भी लोअर ऑफ द फोर होगा उतना एग्जेम्प्ट करेंगे, बाकी एग्जेम्प्ट नहीं करने वाले। अब लोअर ऑफ द फोर में नीचे से चालू करता हूं। सबसे पहले जो एक्चुअल अमाउंट मिला वो ले लो, ठीक है। उसके बाद पच्चीस लाख से मैक्सिमम कंपेयर कर लो। और अब आपको यहां पर बहुत ध्यान से सुनना पड़ेगा, या ये दो पॉइंट ही असली पॉइंट है इस पर्टिकुलर प्रोविजन के अंदर। तो फिर से मैं बोल रहा हूं, ड्यूरिंग द सर्विस मिला, रिटायरमेंट के पहले मिला तो सबके लिए टैक्सेबल है। रिटायरमेंट पे गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिला तो एग्जेम्प्ट है, दामाद जी को एग्जेम्प्ट है। रिटायरमेंट पे प्राइवेट एम्प्लॉय को मिला तो पार्टली एग्जेम्प्ट है, कितना एग्जेम्प्ट है वही पढ़ रहे हैं, जितना भी मिला compare with twenty five lakhs, compare with point number one and point number two. अब पॉइंट नंबर वन क्या है, लीव क्रेडिट निकालो। सर लीव क्रेडिट मतलब, लीव क्रेडिट मतलब कितनी कंपनी आपको लीव देती है माइनस कितनी कंपनी से आपने लीव ली है। अब कितनी कंपनी आपको लीव देती है उसमें मैक्सिमम थर्टी ले सकते हो, थर्टी से ज्यादा नहीं ले सकते हो। तो लीव अलाउड, अगर कंपनी चालीस दिन देती है तो आपको तीस दिन लेना पड़ेगा, कंपनी तीस दिन लेती है तो आपको तीस दिन लेना पड़ेगा, कंपनी पच्चीस दिन लीव देती है तो फिर पच्चीस दिन लेना पड़ेगा। मतलब leave allowed can not be more than thirty days, leave allowed maximum thirty days ही हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं हो सकता है। माइनस लीव टेकन, तो लीव टेकन आपकी जितनी भी है वो देख लो आप, ठीक है, माइनस कर दो तो लीव अलाउड सपोज थर्टी है और लीव टेकन सपोज टेन है, ठीक है, ऐसा ट्वेंटी पर ईयर है और ऐसा आपने बीस साल तक काम किया है, तो टोटल चार सौ दिन की आपकी लीव है, ठीक है। तो ये आपकी क्या हो जाएगी, लीव क्रेडिट। तो ये चार सौ यहां पर लिख देने का, लेकिन फिर उसको थर्टी से डिवाइड करने का। क्यों, क्यों थर्टी से डिवाइड करने का? क्योंकि आप उसको मल्टीप्लाई किससे करने वाले हो पता है, एवरेज सैलरी पर मंथ से मल्टीप्लाई करने वाले हो। अब एवरेज सैलरी पर मंथ से मल्टीप्लाई करोगे तो डेज को तो आप मंथ से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हो ना, इसके लिए इन डेज को भी आपको थर्टी से डिवाइड करके इसको भी मंथ में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। बी वेरी केयरफुल, तो आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। तो लीव क्रेडिट कैसे निकालने का पूरा खेल उसी का है। जितना भी लीव आपको कंपनी देती है, जिसमें थर्टी से ज्यादा तो पॉसिबल ही नहीं है। अगर कंपनी चालीस देती है तो फिर आप थर्टी लो कैलकुलेशन में, थर्टी से ज्यादा नहीं ले सकते हो। माइनस आपने जो लीव लिया है वो जो भी होगा डिवाइड बाय उसको 30 से कर दो तो आपको डेज मिल जाए, तो आपको मंथ का कैलकुलेशन आ जाएगा। Multiply by salary per month. Sir salary per month कैसे निकालने का? पिछले 10 मंथ की एवरेज सैलरी निकालने का। सर सैलरी में क्या क्या लेने का? वही basic plus DA in terms plus commission on turnover, वही सेम बेसिक ले लो, डीए इन टर्म्स ले लो, परसेंटेज वाला कमीशन लेना, अमाउंट वाला कमीशन मत लेना। पिछले 10 महीने की सैलरी का एवरेज ले लो, ठीक है, 10 महीने की सैलरी ले लो। सर पिछले 10 महीने में ईयर ऑफ रिटायरमेंट लेना है, ये month of retirement, month of retirement नहीं लेना है। दिसंबर में रिटायरमेंट लिया है तो नवंबर तक की सैलरी लेना, दिसंबर की सैलरी इंक्लूड मत करो, ठीक है। तो पिछले 10 महीने की सैलरी आपको इस तरीके से लेना है, वो एवरेज सैलरी हो जाएगी, ठीक है, वो आपकी एवरेज सैलरी हो जाएगी। तो वो एवरेज सैलरी पिछले 10 महीने की salary divide by 10 will give you the average salary, ठीक है। और पॉइंट नंबर 2 क्या हो जाएगा, जो भी एवरेज सैलरी हो जाएगी उसको मल्टीप्लाई बाय 10 कर दोगे तो आपको पॉइंट नंबर 2 भी आ जाएगा। तो इस तरीके से आप कैलकुलेशन करोगे पॉइंट नंबर 1 2 3 4 का, चेक कर लो प्लीज, फिर आगे बढ़ते, ठीक है। आगे बढ़ते हैं towards arrears of salary. Arrears क्या होता है सर? पिछले सालों की सैलरी करंट ईयर में मिली, तो जब मिली तब टैक्स भरो और क्या, ठीक है, जब जागा तब सवेरा। तो पिछले सालों की सैलरी अगर करंट ईयर में मिली तो करंट ईयर में टैक्स भरो, लेकिन सर पिछले साल अक्रूअल बेसिस पे भर दिया था तो फिर से भरू टैक्स? नहीं नहीं नहीं, तो फिर टैक्स भरने की जरूरत नहीं। अगर पिछले साल अक्रूअल बेसिस पर भर दिया था तो फिर इस बार आपको उसको पेमेंट बेसिस पे भरने की जरूरत नहीं है, नहीं है, नहीं है। अगर पिछले सालों में अक्रूअल बेसिस पे टैक्स नहीं भरा था तो फिर करंट ईयर में रिसीट बेसिस पर उसको भर दो, ठीक है। अच्छा सर बोनस का क्या सिस्टम है सर? बोनस जब मिलेगा तब टैक्सेबल है। अगर कंपनी बोनस अनाउंस कर देती है, डिक्लेयर कर देती है, आउटस्टैंडिंग है एक्सेट्रा, तो टैक्सेबल नहीं है। Bonus is taxable on receipt basis, receipt basis and receipt basis, ठीक है। Be very careful about it. Sir superannuation fund के बारे में क्या कहना है आपका? वो मैंने आपको थोड़ी देर पहले वो बताया था ना, वो PC plus TP plus PC one plus TP one, वहां पर सुपर एनुएशन फंड आया था। वहां पर मैंने आपको बताया था अगर एम्प्लॉयर साढ़े सात लाख रुपए से ज्यादा कंट्रीब्यूट करेगा तो फिर सेक्शन 72 7 के हिसाब से परक्विजिट है, बाकी सब एग्जेम्प्ट है। साल के एंड पे जो इंटरेस्ट आता है वो एग्जेम्प्ट है, लेकिन उसमें भी आपको फॉर्मूले में चेक करना पड़ेगा। साढ़े सात लाख रुपए के ऊपर का इंटरेस्ट जो है वो एग्जेम्प्ट नहीं है, वो आपको उसमें चेक करना पड़ेगा फॉर्मूले के अंदर डाल के, ठीक है। लमसम जो मिलेगा रिटायरमेंट पे वो एग्जेम्प्ट है। अगर अनअप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड है तो उसका ट्रीटमेंट सेम हो जाएगा, किसकी तरह? अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड की तरह उसका ट्रीटमेंट हो जाएगा। जैसा अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड का ट्रीटमेंट था वैसा ही इसका भी ट्रीटमेंट हो जाएगा, चेक कर लो सब लोग, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग towards a very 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 again a very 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 famous and important provision of institute and that is gratuity. Gratuity जो आपको मिलता है उसका क्या होगा? इसमें भी अगर गवर्नमेंट ने क्या बोला है, ड्यूरिंग सर्विस अगर ग्रेजुएटी लेते हो तो फुल्ली टैक्सेबल है सबके लिए। सर्विस के टाइम पे लीव, लीव सैलरी के जैसा, रिटायरमेंट नहीं लिए हो, कंपनी चल रही है, आपकी नौकरी चल रही है, ड्यूरिंग द सर्विस पैसा ले रहे हो, फुल्ली टैक्सेबल है, फुल्ली टैक्सेबल है। अच्छा रिटायरमेंट पे ले रहे हो, दामाद जी के लिए एग्जेम्प्ट है, चेक करो, गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए एग्जेम्प्ट है, अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में अभी आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। ये तो सेम लीव सैलरी जैसा है, अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में आपको चेक करना पड़ेगा क्या क्या employee is covered by payment of gratuity act और employee is not covered by payment of gratuity act. इसमें भी दो पॉइंट तो सेम ही है, दो point number one, point number one, point number two, point number two दोनों सेम है। तो 20 लाख रुपया मैक्सिमम एग्जेम्प्ट होगा और actual amount received whichever is lower, उस पॉइंट नंबर 3 में जाकर थोड़ा सा चीजें बदल जाती है। पॉइंट नंबर 1 और पॉइंट नंबर 2 एग्जैक्टली सेम है, चेक कर लेना, ठीक है। तो कैसे आपको सोचना है ग्रेजुएटी में, सर्विस में मिला तो टैक्सेबल, रिटायरमेंट पे गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिला तो माफ, प्राइवेट एम्प्लॉय को मिला तो चेक करने का ग्रेजुएटी में पोगा कवर्ड है कि पोगा नहीं कवर्ड है, कवर्ड है नहीं कवर्ड है फर्क नहीं पड़ता है, दो पॉइंट तो सेम है, 20 लाख और अमाउंट एक्चुअल रिसीव, दो पॉइंट सेम है। अब तीसरा पॉइंट दोनों में बदल जाता है। पोगा वाले में क्या कवर्ड है देखो, पोगा वाले में तीसरा पॉइंट है 15 डिवाइड बाय 26 into last month salary into number of years of service. अब यहां पर सैलरी भी थोड़ी सी अलग है और number of years of service निकालने का तरीका भी थोड़ा अलग है। सैलरी कैसे निकालोगे? बेसिक प्लस लेटेस्ट डीए दोनों लोगे। यहां पर आपको बेसिक सैलरी लेना है और लेटेस्ट डीए लेना है, दोनों लेना है, दोनों दोनों डीए इन टर्म्स भी लेना है, डीए not in terms भी लेना है, बस कमीशन नहीं लेना है। प्लस यहां पर राइट हैंड साइड पे सैलरी कैसे निकालोगे? प्लस यहां पर हाफ है, यहां पर 15 बाय 26 नहीं है। राइट हैंड साइड का सैलरी का वही तरीका है जैसे अब तक करते आ रहे हो, पिछले 10 मंथ का एवरेज लेना है, लेकिन सैलरी का फॉर्मूला वही है, basic plus DA in terms plus fix percentage turnover commission, ठीक है। तो फिर से बता रहा हूं, पोगा वालों के लिए सैलरी कैसे निकालोगे? पिछले महीने का बेसिक प्लस डीए दोनों ले लो, और राइट हैंड साइड पे जो पोगा में कवर नहीं है उनके लिए नॉर्मल तरीके से निकालोगे, लेकिन पिछले 10 मंथ का एवरेज लेना पड़ेगा। Basic plus DA in terms plus percentage plus पोगा वालों में क्या करोगे आप 15 बाय 26, नॉन पोगा वालों में 1 बाय 2, that is half, ठीक है। अब number of years of service कैसे लोगे? पोगा वालों में मोर देन 6 मंथ्स का फ्रैक्शन राउंड ऑफ कर दोगे, ठीक है। मतलब अगर 20 साल और 8 महीने हैं तो 21 महीना 21 साल कर दोगे, ठीक है। और 20 साल और 2 महीने हैं तो आप 20 साल लोगे। नॉन पोगा वाले में फ्रैक्शन सीधा इग्नोर करोगे। नॉन पोगा वाले में अगर 20 साल और 8 महीने भी है तो 20 साल ही लोगे, 20 साल और 11 महीने हैं तो भी 20 साल ही लोगे, 20 साल और 2 महीने हैं तो भी 20 साल ही लोगे। तो यहां पर नॉन पोगा वालों में आपको फ्रैक्शन को इग्नोर कर देना है और यहां पर आपको फ्रैक्शन को क्या करना है, फ्रैक्शन को आपको क्या करना है, राउंड ऑफ कर देना है अगर 6 महीने से ज्यादा है तो। इस तरीके से आपको रिवाइज भी करना है। जिन फोक-, जिन एरियाज पे मैं ज्यादा फोकस कर रहा हूं उस पर आपको भी फोकस करना है, क्योंकि वही एरिया आप क्या करोगे, भूलोगे भूलोगे भूलोगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते towards the next part and that is allowances. Allowances और अलाउंसेस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट अलाउंस आपके एग्जाम का हाउस रेंट अलाउंस। लेकिन सबसे दुखद बात यहां पर यह है कि हाउस रेंट अलाउंस का जो एग्जेम्पशन है वो आपको न्यू रेजिम में, जो बाय डिफॉल्ट रेजिम है 115 बीएसी के अंदर, उसके अंदर नहीं मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला है। तो सॉरी फॉर that. ये सिर्फ और सिर्फ ओल्ड रेजिम वालों के लिए मिलेगा जहां पर टैक्स रेट्स बहुत ज्यादा हायर है, ठीक है। टैक्स रेट्स हायर है as compare to the new regime. तो ये चीज आपको दिमाग में रखना है। इस पे क्वेश्चन भी मैंने आपको क्लास में करवाया था, जाकर चेक कर लेना, ठीक है। अब कितना एग्जेम्प्ट होगा? अगर आप दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता और चेन्नई में रहते हो तो 50% ऑफ सैलरी एग्जेम्प्ट होगा और बाकी सब के शहरों में 40% ऑफ सैलरी एग्जेम्प्ट होगा। कंपेयर विद एक्चुअल एचआरए कितना मिला, कंपेयर विद कितना रेंट आपने पे किया, माइनस 10% ऑफ सैलरी। तो ये तीन चीज चेक करना है, 50%, 40%, एक्चुअल एचआरए कितना मिला, कंपेयर विद रेंट कितना पे किया, minus 10% of salary, 10% of salary, 10% of salary. अब आप पूछोगे सैलरी का मतलब क्या है? सैलरी का मतलब वही सेम है जो अब तक पढ़ते आए, basic plus DA in terms plus percentage वाला कमीशन, और कोई सैलरी यहां पर दूसरी नहीं आएगी, ठीक है।
अब यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला पॉइंट है, तो बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। यहां पर कुछ एग्जेम्पशंस है जो गवर्नमेंट ने आपको कुछ अलाउंसेस माफ कर दिए थे, माफ कर दिए थे, माफ कर दिए थे, लेकिन अब यहां पर खिचड़ी बन चुकी है। कुछ अलाउंसेस आपको दोनों रेजिम में माफ है, कुछ अलाउंसेस सिर्फ आपको ओल्ड में माफ है, न्यू में माफ नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। तो वो मैं आपको बता दूंगा कौन से वाले दोनों में माफ है, वो मैंने लिख दिया हूं यहां पर, और कौन से वाले सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ ओल्ड में माफ है। तो बी वेरी केयरफुल, यहां पर लिख दिया हूं, आप उसका नोट कर सकते हो अपनी रिस्पेक्टिव किताबों के अंदर अगर आपने मुझसे नहीं पढ़ा है तो, ठीक है। तो सबसे पहले ट्रैवलिंग अलाउंस का क्या होगा? ट्रैवलिंग अलाउंस माफ है, दोनों में माफ है। कन्वेयंस अलाउंस दोनों में माफ है। यूनिफॉर्म अलाउंस सिर्फ और सिर्फ ओल्ड में माफ है, न्यू में टैक्सेबल है। बी वेरी केयरफुल, यहीं पर खेलेगी इंस्टीट्यूट। डेली अलाउंस दोनों में माफ है। हेल्पर अलाउंस ओल्ड में माफ है, न्यू में टैक्सेबल है। Research allowance, academy allowance old में माफ है, न्यू में टैक्सेबल है। अब ये जो सारे अलाउंसेस है ये कितने माफ होते हैं? जितना कंपनी ने आपको दी उतना आपको यूटिलाइज करना पड़ेगा तो माफ होगा। कंपनी ने आपको पांच हजार दी, देखो यहां पर कोई अमाउंट नहीं रखा है गवर्नमेंट ने, सौ रुपया, दो सौ रुपया, पांच सौ रुपया, हजार रुपया, ऐसा कुछ नहीं है। कंपनी ने आपको सौ रुपया दी, आपने सौ रुपया खर्चा किया, पूरा माफ। कंपनी ने आपको पांच हजार दी, आपने तीन हजार खर्चा किया, दो हजार आपके हाथ में टैक्सेबल है। It is as simple as this. यहां पर कोई अमाउंट नहीं है, जितना कंपनी ने आपको दी उतना आप खर्चा करोगे, उसका प्रूफ दिखाओ तो माफ होगा। बाकी जो बैलेंस नहीं खर्चा कर पाए, जो अपने जेब में रख लिया, मजे किया, उतने पे आपको टैक्स भरना पड़ेगा, ठीक है। अब हम लोग कुछ स्पेसिफिक अलाउंसेस की तरफ जाते हैं जहां पर गवर्नमेंट ने लिमिट बता दी है, इतना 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 माफ होएगा। सबसे पहले ये सारे में चेक कर लेना, सिर्फ ये जो है ना ट्रांसपोर्ट अलाउंस ये दोनों को मिलता है, बाकी सारे अलाउंसेस जो यहां पर है ना ये सिर्फ ओल्ड में मिलेंगे, न्यू में सब टैक्सेबल है, सब टैक्सेबल है न्यू के अंदर, बी वेरी केयरफुल। ये सिर्फ ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो दिया है ना वो blind, deaf, dumb and handicap लोगों को, उन लोगों का जो अलाउंसेस है सिर्फ वो दोनों में माफ है, बाकी सब दोनों में टैक्स, बाकी सब दोनों में माफ नहीं है, बाकी सिर्फ ओल्ड में माफ है, इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया है आप लोगों के अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। Now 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 pay attention please. Transport undertaking, employ allowances to employees of transport undertaking. मैं ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग में नौकरी करता हूं, ठीक है, ट्रक वर्क चलाता हूं, ठीक है, तो मेरे को कितना अलाउंस आएगा, कितना एग्जेम्प्ट होगा? 70% ऑफ the allowance और टेन थाउजेंड रुपीज पर मंथ, जितना भी होगा which ever is lower, उतना मेरे लिए एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो क्या करता हूं मैं, ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग ट्रक वर्क चलाता हूं, तो कंपनी जितना भी मुझे ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग का अलाउंस देती है वो कंपेयर होगा कितने कितने से, 70% of the allowance compare with ten thousand rupees per month, whichever is lower, उतना एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ट्राइबल एरिया अलाउंस दो सौ रुपया पर मंथ एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अंडरग्राउंड अलाउंस जो माइंस वाइंस में काम करते हैं उनको कंपनी देती है, आठ सौ रुपया पर मंथ अलाउंस माफ हो जाएगा। Children allowance hundred rupees per month माफ होगा, लेकिन सिर्फ दो ही बच्चों के लिए माफ होगा, अगर तीसरा बच्चा है तो पूरा टैक्सेबल है, ठीक है। हॉस्टल अलाउंस तीन सौ रुपया पर मंथ माफ है, लेकिन सिर्फ दो ही बच्चों के लिए माफ है, तीसरा बच्चा है तो पूरा टैक्सेबल है। और ये ट्रांसपोर्ट अलाउंस और कम्यूटेशन अलाउंस तीन हजार दो सौ रुपया पर मंथ माफ है, ये दोनों, दोनों रेजिम में है, ओल्ड को भी मिलेगा, न्यू को भी मिलेगा, बाकी सब सिर्फ और सिर्फ ओल्ड को मिलने वाले, न्यू को नहीं मिलने वाला है। लेकिन ये तीन हजार दो सौ वाला जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस है ये सिर्फ और सिर्फ blind, deaf, dumb and handicap लोगों के लिए, बाकी सबके लिए नहीं है। हाई एल्टीट्यूड अलाउंस के अंदर नौ हजार फीट से लेकर पंद्रह हजार फीट तक आप काम करते हो तो एक हजार रुपया पर मंथ माफ हो सकता है आपका। और अगर 15,000 फीट से ज्यादा ऊपर काम करते हो तो 1600 रुपया पर मंथ जितना आपका एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा। इन सब अलाउंसेस के अलावा बाकी सारे allowances are fully taxable. New regime हो या ओल्ड रेजिम हो, सवाल ही नहीं उठता है, सब टैक्सेबल है। इसके अलावा आपको जो नाम देना है नो, सब किस्म के अलाउंसेस आपके हाथ में टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग toward the next part and that is perquisites. Perquisite में सबसे पहले सबसे important perquisite that is rent free furnished accommodation. अगर एम्प्लॉयर आपको देता है तो आपके हाथ में कितना टैक्सेबल होगा। तो सबसे पहले आपको चेक करने का, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो जितना भी लाइसेंस फी है, जो गवर्नमेंट की लाइसेंस फी होती है, उतना आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। और अगर नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, प्राइवेट एम्प्लॉय हो, रिलायंस इंडस्ट्री के एम्प्लॉय हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो फिर आपको चेक करना पड़ेगा जो घर एम्प्लॉयर दे रहा है वो एम्प्लॉयर का खुद का है या जो घर एम्प्लॉयर आपको दे रहा है वो एम्प्लॉयर ने खुद किराए पे लेकर आपको दिया है। मान लो एम्प्लॉयर ने जो घर आपको रहने के लिए दिया है रेंट फ्री अनफर्निश्ड अकोमोडेशन, वो उसने खुद किराए पे लेकर आपको दिया है, तो चेक करने का उसने जो भी किराया भरा compare with 15% of salary whichever is lower, 15% of salary whichever is lower. Sir salary का मतलब क्या है? यहां पर सैलरी का मतलब भयंकर बदल जाता है, जो अब तक पढ़ते आ रहे वो सैलरी का डेफिनेशन नहीं है, यहां पर बहुत अलग है, बहुत लंबा चौड़ा डेफिनेशन है सैलरी का, अगले पेज पर दिखाता हूं, ठीक है। तो rent paid by employer compare with 15% of salary. चलो अब भी दिखा देता हूं सैलरी का मतलब क्या है। सैलरी में बेसिक आएगा, डीए इन टर्म्स आएगा, काउंट करते रहो, बोनस भी आएगा, टैक्सेबल अलाउंस भी आएगा, सारे कमीशन आएंगे, सारे मॉनेटरी इनकम्स आएंगे, सिर्फ परक्यूजिट नहीं लेने का, ठीक है। परक्यूजिट छोड़कर बाकी सब कुछ लेने का सैलरी के अंदर, परक्यूजिट छोड़कर बाकी सब कुछ लो। सैलरी कौन सी पीरियड की लेने का सर? जिस पीरियड के लिए वो घर में रह रहा है उतने मंथ का ही सैलरी लेना है, पूरे साल की सैलरी नहीं लेना है। अगर वो छह महीने के लिए रह रहा है तो छह महीने की सैलरी लो। अच्छा, सैलरी में कुछ चीजें और मत लो, रिटायरमेंट बेनिफिट वाले आइटम्स मत लो, जैसे ग्रेजुएटी मत लो, पेंशन मत लो, लीव सैलरी मत लो, वीआरएस मत लो, ये सब सैलरी में नहीं लो, ठीक है। अच्छा, सैलरी में एक और चीज दिमाग में रखना कि करंट पीरियड की सैलरी लेना है। अगर अगले साल की सैलरी आपको एडवांस में अभी मिल रही है तो वो सैलरी में मत लो, या पिछले साल की सैलरी आपको अरियर्स में मिल रही है तो वो भी सैलरी में मत लो। आपको करंट ईयर की सैलरी लेना है, करंट ईयर की, करंट पीरियड की, जिस पीरियड में आप रह रहे हो घर में उस पीरियड की सैलरी लेना है, पिछले साल और अगले साल की सैलरी नहीं लेना है। और एम्प्लॉयर का पीएफ और इंटरेस्ट ऑन पीएफ भी आपको सैलरी के डेफिनेशन में नहीं लेना है, जनरली वो सैलरी के डेफिनेशन में आ जाता है, ठीक है, सैलरी का कंपोनेंट है। अभी अभी हमने पीएफ का डिस्कशन किया था, लेकिन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स पीएफ और इंटरेस्ट ऑन पीएफ भी सैलरी में आपको नहीं लेना है, नहीं लेना है, नहीं लेना, ठीक है, बी वेरी केयरफुल। तो अब कैसे चेक करोगे आप रेंट फ्री फर्निश्ड अकोमोडेशन का? गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो लाइसेंस वैल्यू वो डायरेक्ट वो लोग एग्जाम में देंगे, लाइसेंस वैल्यू इतनी है, वो अपने को कैसे पता चलेगा, एरिया टू एरिया डिफर करेगा वो। अगर प्राइवेट एम्प्लॉय है तो आपको चेक करना पड़ेगा एम्प्लॉयर का घर है या एम्प्लॉयर आपको किराए पे लेकर, खुद किराए पे लेकर आपको दे रहा है, तो किराए पे ले रहा है तो 15% of salary rent paid by employer whichever is lower. साथ साथ में अगर एम्प्लॉयर का खुद का घर है, एम्प्लॉयर का खुद का घर है तो फिर आपके लिए यहाँ पर पॉपुलेशन चेक करना जरूरी हो जाएगा उस एरिया का। अगर उस एरिया का पॉपुलेशन 10 लाख तक है तो साढ़े सात percent of the salary will become your what taxable value. और अगर 10 लाख से लेकर 25 लाख तक है तो 10% will become your taxable value, और 25 लाख के ऊपर है तो 15% will become your what taxable value. अच्छा, अगर घर के साथ साथ वो आपको फर्नीचर भी देता है, मतलब फर्निश करके देता है, टीवी देता है, एसी देता है, फर्नीचर देता है, सोफा देता है, तो फर्नीचर की वैल्यू भी ऐड करनी पड़ेगी। अब वो कैसे ऐड करोगे? वो ऐड करते समय भी आपको ये चेक करना पड़ेगा फर्नीचर उसका खुद का है या फर्नीचर उसने किराए पे लेकर दिया है। फर्नीचर किराए पर लिया है तो जितना भी किराया पे किया वो ऐड करना पड़ेगा ऊपर घर की वैल्यू में। घर की वैल्यू में फर्नीचर की वैल्यू ऐड कर दो। अच्छा, अगर उसने किराए पे नहीं लिया है, उसका, उसका खुद का फर्नीचर है, वो आपको एम्प्लॉयर अपने अपना फर्नीचर दे रहा है, उसने उसका ओन्ड है वो, तो 10% of the cost of the furniture आपके घर की वैल्यू में क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। चेक करो इस तरीके से। अब यहां पर एक अमेंडमेंट आया है जो मैंने आपको क्लास में बोला था कि जब हम लोग पढ़ रहे थे तब कोई रूल वूल आया नहीं था, आगे जाकर कोई रूल आएगा तो मैं पढ़ा दूंगा। तो let, let me tell you कि अब इस रेंट फ्री फर्निश अकोमोडेशन के ऊपर एक रूल सीबीडीटी ने नोटिफाई कर दिया है और इंस्टीट्यूट ने भी अपनी वेबसाइट पे अलग से अपलोड किया है, उनके स्टडी मटेरियल में भी नहीं है ये, ये नहीं है, उन्होंने अलग से वेबसाइट पे अपलोड किया है। आ, आधे घंटे का काम है, जैसे ही मेरा सारा रिवीजन वीडियो खत्म हो जाएगा वो वाला रेंट फ्री फर्निश अकोमोडेशन का सीबीडीटी का वो जो नोटिफिकेशन है, वो जो रूल है, वो मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा। तुम लोग चिंता करने की जरूरत मत करो, तुम लोग सिर्फ जो किताब दी गई है उसमें से पढ़ो। अगर कोई भी ऐसे छोटे मोटे अमेंडमेंट आते हैं तो वो मेरी जिम्मेदारी आप लोगों को करवाना, उसकी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, टेंशन मत लो, ठीक है। नेक्स्ट, अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को होटल अकोमोडेशन दे रहा है, ठीक है, बोल रहा है जा बेटा एंजॉय करता आज मैं, ठीक है, तो क्या कितना टैक्सेबल होगा? तो जितना भी हायर चार्जेस एम्प्लॉयर पे कर रहा है, मतलब होटल के चार्जेस पे कर रहा है, उसको कंपेयर करने का 24% ऑफ द सैलरी, 24% ऑफ द सैलरी। सैलरी का मतलब क्या होता है सर? सैलरी का मतलब वही होता है जो ऊपर था, परक्विजिट के अंदर जो डेफिनेशन था वही सैलरी का मतलब है। सर कितने पीरियड का सैलरी लेने का? रेलेवेंट पीरियड का, जितने महीने के लिए या जितने दिनों के लिए एम्प्लॉय को होटल में रखा उतने दिन की सैलरी का 24% लेने का, पूरे साल की सैलरी का 24% नहीं ले लेने का, ठीक है। 15 दिन रखा तो 15 दिन की सैलरी का 24% आप कंसिडर करो एज द परक्विजिट वैल्यू, ठीक है। अब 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 यहां पर कुछ पॉइंट्स है जो आपको दिमाग में रखने हैं। अगर उस अ, होटल के रेंट को पे करने के लिए अगर एम्प्लॉय ने अपने जेब से कुछ पे किया है तो वो आप माइनस कर दो, ठीक है। वो यहां पर लिखा है पॉइंट नंबर 2 में, वो तो आपके रेंट फ्री अकोमोडेशन के अंदर भी कंसिडर किया जाएगा कि अगर एम्प्लॉय कुछ पैसा देता है तो उतना आपको परक्विजिट वैल्यू से माइनस करना पड़ेगा, पूरे अमाउंट पे आपको टैक्स नहीं लग सकता है। दूसरी चीज, अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को ट्रांसफर कर दिया है, ठीक है, ट्रांसफर कर दिया है, उसके लिए होटल दे रहा है, तो ट्रांसफर करोगे, मुंबई से पुणे ट्रांसफर करोगे तो होटल तो देना पड़ेगा ना उसको टेम्परेरी पर्पस के लिए। तो अगर एम्प्लॉय ट्रांसफर हो रहा है और उसको होटल दे रहे हो 15 दिन तक के लिए तो फिर कोई टैक्स नहीं लगेगा। 15 दिन से ज्यादा दे रहे हो तो फिर यहां पर टैक्सेबिलिटी का सवाल उठता है, 15 दिन तक के लिए कोई टैक्स नहीं लगने वाला है, ठीक है, बी वेरी केयरफुल।
अब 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 अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कोई असेट्स दे रहा है यूज करने के लिए, हमेशा के लिए नहीं दे रहा है, यूज करने के लिए दे रहा है, जैसे कंप्यूटर दे रहा है, लैपटॉप दे रहा है, तो वो तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कंप्यूटर या लैपटॉप देता है तो वो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है। उसके अलावा दूसरी कोई चीज देता है, मोबाइल देता है, टीवी देता है, फ्रिज देता है, एसी देता है, तो फिर वो टैक्सेबल है। वो देखना पड़ेगा अभी एम्प्लॉयर का खुद का है या एम्प्लॉयर ने किराए पर लेकर आपको दिया है। तो अगर एम्प्लॉयर ने किराए पर लेकर दिया है तो जो भी हायर चार्जेस एम्प्लॉयर पे कर रहा है उतना आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। मान लो एम्प्लॉयर ने एक कार ली है किराए पर, उसका पच्चीस हजार रुपया रेंट देता है, तो पच्चीस हजार रुपया आपके हाथ में टैक्सेबल है। अच्छा, और अगर एम्प्लॉयर ने किराए पे नहीं लिया है बल्कि खुद का है उसका, तो ten percent of the cost आपके हाथ में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर एम्प्लॉयर आपके लिए कोई मेडिकल फैसिलिटी करता है, आपकी बीमारियों का इलाज कराता है या आपके घर वालों के बीमारियों का इलाज कराता है, तो वो आपके हाथ में कितना एग्जेम्प्ट होगा, कितना टैक्सेबल होगा, उसके लिए आपको सबसे पहले चेक करना पड़ेगा ट्रीटमेंट इंडिया में हो रहा है कि इंडिया के बाहर हो रहा है, उस हिसाब से टैक्सेबिलिटी बदल जाती है। अगर ट्रीटमेंट इंडिया में हो रहा है, सुन लो गौर से, इंडिया में ट्रीटमेंट हो रहा है और अगर एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल है उसमें ट्रीटमेंट हो रहा है, एम्प्लॉयर का खुद का हॉस्पिटल है उसमें ट्रीटमेंट हो रहा है, या गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी का हॉस्पिटल है उसमें ट्रीटमेंट हो रहा है, या प्राइवेट हॉस्पिटल है जो गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड है, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड प्राइवेट हॉस्पिटल है, ऐसा ही कोई नर्सिंग होम या क्लिनिक नहीं है, तो ये तीन जगह पर अगर ट्रीटमेंट हो रहा है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है। कहां कहां? एम्प्लॉयर के खुद के हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी के हॉस्पिटल में, या प्राइवेट हॉस्पिटल जो गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड है वहां ट्रीटमेंट हो रहा है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। उसके अलावा बाकी सब केसेस में आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, इंडिया के बाहर अगर ट्रीटमेंट हो रहा है तो सर मैं सिंगापुर जा रहा हूं ट्रीटमेंट के लिए, तो ठीक है, अब ट्रीटमेंट के लिए जा रहे हो तो सिर्फ ट्रीटमेंट का खर्चा तो नहीं होगा, ट्रीटमेंट का होगा, स्टे का होगा, ट्रैवल का होगा, ये सारे खर्चे होंगे। तो ट्रीटमेंट और स्टे का टैक्सेबिलिटी अलग है और ट्रैवल का टैक्सेबिलिटी अलग है। तो ट्रीटमेंट और स्टे के लिए, ट्रीटमेंट और स्टे के लिए गवर्नमेंट ने बोला है उतना एग्जाम करेंगे जितना आरबीआई बोलेगी, आरबीआई जितना लिमिट बताएगी उतना माफ करवा देंगे, उसके ऊपर टैक्सेबल करवा देंगे। ट्रीटमेंट और स्टे के लिए, ट्रैवल के लिए पूरा एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन सिर्फ बहुत जो गरीब लोग हैं उन लोगों के लिए। कैसे पता चला सर गरीब है? ट्रैवल सिर्फ उनके लिए एग्जेम्प्ट है जिनका gross total income is up to two lakh rupees. अगर आपका ग्रॉस टोटल इनकम दो लाख रुपए तक है तो ही आपका ट्रैवल माफ होने वाला है, अदरवाइज आपका ट्रैवल क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है सर, जो ये एग्जेम्पशन बोला ये किसके लिए है? ये एक पेशेंट के लिए और उसके साथ एक अटेंडेंट के लिए। उसके अलावा आप अपनी पूरी फैमिली को लेके जा रहे हो अपना ट्रीटमेंट कराने के लिए, तो फिर वो सब केसेस में अगर एम्प्लॉयर आपके लिए पैसा खर्चा करता है तो वो पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। तो ये जो भी एग्जेम्पशन बताया वो एक आदमी और एक अटेंडेंट के लिए। ठीक है, साथ साथ में, साथ साथ में, साथ साथ में ट्रीटमेंट किस किस का करोगे तो यहां पर एग्जेम्पशन मिलेगा। एम्प्लॉय का ट्रीटमेंट एग्जेम्प्ट है, स्पाउस का ट्रीटमेंट एग्जेम्प्ट है, बीवी का और बच्चों का ट्रीटमेंट एग्जेम्प्ट है। अब ये तीन लोग अगर मुझ पे डिप-, मैं तो अपने पे डिपेंडेंट हूं ऑब्वियसली, अगर मेरी बीवी और बच्चे मुझ पे डिपेंडेंट है या नहीं डिपेंडेंट है उससे फर्क नहीं पड़ता है, वो हमेशा एग्जेम्प्ट है। लेकिन मां बाप भाई बहन अगर मुझ पे डिपेंडेंट है तो ही एग्जेम्पशन मिलेगा, अगर वो लोग इंडिपेंडेंट है तो फिर हम मुझे एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। तो बी वेरी केयरफुल, माँ बाप भाई बहन के लिए डिपेंडेंट होना जरूरी है अगर एग्जेम्पशन चाहिए, बाकी बीवी और बच्चे के लिए डिपेंडेंट हो या इंडिपेंडेंट हो दोनों केस में वो माफ है, ठीक है। अब अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के लिए मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम भरता है, मेडिकल इंश्योरेंस मेडिक्लेम भर रहा है, तो क्या वो भी टैक्सेबल है? नहीं, वो तो पूरा माफ है, चेक कर लेना। मेडिक्लेम वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूरा माफ होता है, इस पे एक रुपए का भी टैक्स एम्प्लॉय को नहीं लगेगा। एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को लोन दे रहा है तो क्या लोन भी टैक्सेबल हो जाएगा? कंसेशनल रेट पे देगा तो टैक्सेबल हो जाएगा। मान लो अगर मार्केट रेट दस परसेंट है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को चार परसेंट पे लोन दे रहा है, तो सिक्स परसेंट का जो भी इंटरेस्ट होगा ना वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। तो मार्केट रेट कैसे पता चलेगा? एसबीआई का इंटरेस्ट रेट आपको एग्जाम में दिया जाएगा, उसको कंपेयर करने का एक्चुअल इंटरेस्ट रेट से। एसबीआई का इंटरेस्ट रेट सपोज दस परसेंट है, एम्प्लॉयर आपको चार परसेंट पे दे रहा है, तो छह परसेंट आपका जो भी इंटरेस्ट होगा लोन अमाउंट पे वो आपके हाथ में टैक्सेबल होगा। अब इसमें दो पॉइंट आपको दिमाग में रखना होगा। अगर एम्प्लॉय को लोन बीस हजार रुपए तक का दे रहे हो तो ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। बीस हजार रुपए तक का लोन है और फिर सस्ते में भी दे रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बीस हजार से ज्यादा होगा तो ही ये प्रोविजन एप्लीकेबल है, अदरवाइज ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है। द-, पांच दस पंद्रह बीस हजार रुपए तो कोई भी देता है यार एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को लोन, यार ऐसे इंटरेस्ट फ्री देता है, ऐसे ही देता है। अब दो हजार रुपया मैं लोन दे रहा हूं अपने एम्प्लॉय को, उसका भी इंटरेस्ट लेते बैठू, पागल है क्या? इतना, इतना बड़ा, इतना बड़ा लुक्खा नहीं हो सकता हूं मैं जीवन में, ठीक है, कि दो पांच हजार रुपए का भी मैं एम्प्लॉय को मदद कर रहा हूं और इंटरेस्ट ले रहा हूं। नहीं नहीं, बीस हजार रुपए तक का लोन इंटरेस्ट फ्री भी दोगे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, बीस हजार के ऊपर दोगे तो ये प्रोविजन एप्लीकेबल है। दूसरी चीज जो आपको दिमाग में रखना ये है कि अगर कोई बीमारियों के लिए, कुछ स्पेसिफाइड डिजीज के लिए आप लोन दे रहे हो तो फिर बीस हजार से ज्यादा भी लोन दे रहे हो तो चलेगा, बिना इंटरेस्ट के दे रहे हो तो भी चलेगा, वहां पर आपको ये प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, चेक कर लो प्लीज। चलिए आगे बढ़ते हैं towards the next provision which is very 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 important provision, leave travel concession. लेकिन एक दुखद खबर पहले ही सुना के आगे बढ़ता हूं कि ये वाला भी आपको न्यू रेजिम में नहीं मिलेगा। ये जो एग्जेम्पशन मैं आपको बताने वाला हूं ये सिर्फ ओल्ड रेजिम वालों के लिए, न्यू रेजिम वालों के लिए नहीं है। ये लीव ट्रैवल कंसेशन होता क्या है? एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को घूमने फिरने के लिए टिकट देता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आ, बोलता है जाओ कश्मीर घूम के आओ, जाओ जाओ तुम एक काम करो, जाओ केरला घूम के आओ, जाओ गोवा घूम के आओ, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो उस चीज के लिए यहां पर आपको कुछ एग्जेम्पशन मिलते हैं जब एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कुछ एयर टिकट्स देता है, रेलवे के टिकट्स देता है, बस के टिकट देता है, बोलता है अपनी हैसियत के हिसाब से, बोलता है जाओ घूम के आ जाओ। तो अब यहां पर अगर एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को ये सब देता है तो कितना एग्जेम्प्ट होगा, किस किस के लिए देगा तो एग्जेम्प्ट होगा, मेरे लिए, बीवी के लिए, बच्चे के लिए, माँ बाप के लिए, भाई बहन के लिए, किस किस के लिए देगा तो एग्जेम्प्ट होगा, ये सारी चीजें अभी अपने को एक एक करके देखना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले जर्नी, अगर आप हवाई जहाज से जा रहे हो, journey is perform by air, यहां पर दो ही ऑप्शन है, या तो journey is perform by air या journey is perform by any other mode. Provision के अंदर दो ही चीज लिखा है, या तो एयर से हवाई जहाज से जा रहे हो या किसी और मोड से जा रहे हो। तो अगर एयर से जा रहे हो तो कितना एग्जेम्पशन मिलेगा, जितना भी आपने एक्चुअल खर्चा किया compare with economy class fare. National carrier मतलब आपका जो नेशनल लेवल पे चलता है, जैसे एयर इंडिया एक्सेट्रा का जो इकोनॉमी क्लास फेयर है उससे कंपेयर करो आपका एक्चुअल खर्चा।
तो उतना ही एग्जेम्प्ट होगा, उससे ज्यादा एग्जेम्प्ट नहीं होगा। अगर आपने एक्चुअल में 5 लाख रुपए का एयर टिकट पे खर्चा कर दिया लेकिन इकोनॉमिक क्लास का फेयर 50,000 है, तो फिर आपको 50,000 का एग्जेम्पशन मिलेगा, 5 लाख का नहीं मिलने वाला, क्योंकि 5 लाख तो आपने फर्स्ट क्लास में खर्चा कर दिया है, तो फर्स्ट क्लास वो आप अपनी जेब से खर्चा करो, एग्जेम्पशन सरकार आपको नहीं देने वाली है, ठीक है। अच्छा, ये एयर के लिए होगा। तो एयर से अगर जर्नी परफॉर्म हो रही है तो क्या कंपेयर करोगे, एक्चुअल खर्चा compare with economic class fare for national carrier. अच्छा, अगर रेल से कर रहे हो तो रेल से, और, अ, रोड से कर रहे हो, वाटर से कर रहे हो, तो सबके लिए फिर ये ऑर्डर फॉलो करना पड़ेगा। तो अगर आप रोड से कर रहे हो, रेल से कर रहे हो, वाटर से कर रहे हो, तो आपको ये ऑर्डर ही फॉलो करना पड़ेगा। ऑर्डर फॉलो करना पड़ेगा मतलब फर्स्ट ये, सेकंड ये और फिर थर्ड ये। इस ऑर्डर में आपको चेक करना पड़ेगा आप किधर फॉल करते हो, आप किधर फिट होते हो, ठीक है। तो सपोज अगर रेल से कर रहे हो, रोड से कर रहे हो, किससे भी कर रहे हो, सबसे पहले आपने आपसे सवाल पूछने का कि आप जिस जर्नी पर जा रहे हो क्या वहाँ रेल अवेलेबल है? अगर अवेलेबल है तो first class AC fare compare with actual expense whichever is lower, उतना आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। अच्छा, आप जिस जर्नी पर जा रहे हो वहाँ रेल अवेलेबल ही नहीं है, तो फिर चेक करो क्या पब्लिक सिस्टम अवेलेबल है, बस बस अवेलेबल है गवर्नमेंट की, हाँ अवेलेबल है, तो actual expenses compare with deluxe class bus fare whichever is lower, उतना आपके हाथ में क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। आ, बाकी आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। अच्छा, लेकिन अगर आप जिधर जा रहे हो उधर रेल भी अवेलेबल नहीं है, उस जगह पर, आ, पब्लिक गवर्नमेंट का पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी अवेलेबल नहीं है, तो फिर क्या करोगे? तो फिर पता लगाओ मुंबई से उस जगह तक जाने के लिए, मुंबई से उस जगह तक आप एयर से नहीं जा रहे हो, मुंबई से उस जगह तक जा रहे हो वहाँ पर रेल नहीं है, मुंबई से उस जगह तक जा रहे हो वहाँ पर रोड भी नहीं है, गो-, आ, रोड तो है लेकिन गवर्नमेंट का कोई पब्लिक सिस्टम नहीं है। तो अब यहाँ से लेकर उस जगह का डिस्टेंस पता लगाओ से 600 किलोमीटर, और पता लगाओ भारत सरकार 600 किलोमीटर के लिए similar class of fare service कितना लेती है रेलवे में, वो कंपेयर करो एक्चुअल एक्सपेंस से, whichever is lower will be considered as your exempt, ठीक है। तो अगर वहाँ पर रेल भी नहीं है, एयर भी नहीं है, वाटर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, आप कहीं भी नहीं जा सकते हो, तो फिर आपको उसका डिस्टेंस पता लगाना पड़ेगा। जैसे मुंबई तो एक बहुत छोटा सा गाँव है, वहाँ तक कोई फैसिलिटी नहीं है, तो वहाँ का डिस्टेंस पता लगाओ और पता लगाओ मुंबई टू अहमदाबाद भी अगर उतना ही डिस्टेंस है तो मुंबई अहमदाबाद का AC fare, uh, sorry, first class railway fare कितना चार्ज होता है, उतना आप यहाँ पर क्या ले लो, उतना आप यहाँ पर क्या ले लो, एग्जेम्पशन ले लो, ठीक है। अब किस किस को बेनिफिट दे सकता है एम्प्लॉयर और क्या क्या बेनिफिट दे सकता है? क्या एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को होटल का, बोर्डिंग का, लॉजिंग का वो फैसिलिटी देगा, वो भी एग्जेम्प्ट है? नहीं, वो टैक्सेबल है, फुल्ली चेक कर लो, वो सब माफ नहीं है। अच्छा, किस किस के लिए देगा तो माफ है? बीवी के लिए, बच्चे के लिए। अब बीवी बच्चे जैसे मेडिकल में था ना, हमेशा कवर्ड है, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट, लेकिन माँ बाप भाई बहन सिर्फ तब एप्लीकेबल है जब वो डिपेंडेंट है, अदरवाइज वो एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। और बच्चे के अंदर भी सिर्फ दो ही बच्चे कवर्ड है, दो से ज्यादा बच्चे यहाँ पर नहीं कवर होंगे। लेकिन दो बच्चे के अंदर भी ऐसा कुछ, ये आपको सबको बहुत अच्छे से याद होगा, ठीक है। पहले एक बच्चा पैदा हुआ, उसके बाद ट्विन पैदा हुआ, तो फिर ये दो ही बच्चे माने जाएँगे। पहला वाला एक बच्चा और जो ट्विन है उसका भी एक ही माना जाएगा, तो तीनों बच्चों का बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन पहले ट्विन पैदा हो गए और उसके बाद एक बच्चा पैदा हुआ, तो फिर तीनों का बेनिफिट नहीं मिलेगा, सिर्फ कोई भी दो बच्चे का बेनिफिट मिलेगा, तीनों बच्चों का बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो पहले नॉर्मल एक बच्चा हो रहा है, फिर बाद में ट्विन हो रहा है, तो तीनों का मिलेगा। पहले ट्विन हो रहा है, फिर एक बच्चा मिल रहा है, तो सिर्फ कोई भी दो बच्चों का बेनिफिट मिलेगा। ये चीज दिमाग में रखना, यहाँ पर देख लो, ठीक है। अब कितनी जर्नी साल में ले सकता हूं? साल वाल में नहीं, चार कैलेंडर ईयर में, चार कैलेंडर ईयर में दो जर्नी अलाउड है। तो कैलेंडर ईयर, चार कैलेंडर ईयर कैसे पता चलेंगे? तो देखो 2018 से लेकर 2021 का एक कैलेंडर का ब्लॉक बनाती है गवर्नमेंट, 2022 से लेकर 2025 का एक ब्लॉक बनाई है, ऐसे ब्लॉक बनाएगी गवर्नमेंट। चार कैलेंडर ईयर में दो जर्नी अलाउड है, उससे ज्यादा अलाउड नहीं है। अच्छा, तो चार कैलेंडर में दो ही माफ है, दो से ज्यादा माफ नहीं होगी, दो से ज्यादा माफ नहीं होने वाली है। अच्छा, तो सर मैंने पहले 2018 से लेकर 21 के कैलेंडर ईयर में मैंने कैलेंडर ब्लॉक में, ये ब्लॉक में मैंने दो जर्नी मुझे अवेल करनी थी, मैंने अवेल नहीं की, तो क्या वो कैरी फॉरवर्ड होगी अगले ब्लॉक में? अगले ब्लॉक में वो कैरी फॉरवर्ड हो सकती है, लेकिन वो आपको पहले साल में यूज करना पड़ेगा, वो आप दूसरे, तीसरे और चौथे साल में यूज नहीं कर पाओगे। तो पहले साल का, अगर पहले ब्लॉक का 18 से लेकर 21 साल का, 21 तक का जो ब्लॉक है उसमें जो दो जर्नी थी अवेलेबल आपकी, आपने वो अवेल नहीं की, वो आपने कंपनी से ली नहीं, तो आप 2022 में वो जर्नी अवेल कर सकते हो और उसको आपको एक जर्नी, वो भी दोनों नहीं कैरी फॉरवर्ड हो सकती है। 2022 में एक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो और वो आपको 2022 में यूज करनी पड़ेगी। चेक करो, only one journey can be carried forward and it will be utilise in the first year of the next block. पहले साल के नेक्स्ट ब्लॉक के पहले साल में उसको यूटिलाइज करनी पड़ेगी, ठीक है। तो 2018 से 21 के बीच में आप घूमे ही नहीं, दो बैलेंस है तो एक भूल जाओ, एक आप 22 में कैरी फॉरवर्ड करो और फिर बाकी आपको 22 से लेकर 25 के बीच में इफेक्टिवली कितनी छुट्टियां मिल गई, तीन छुट्टियां मिल गई। एक पिछले ब्लॉक का आपने कैरी फॉरवर्ड करवाया, 22 में यूज कर लिया और 23, 24, 25 में आप तीन में से तीन साल में से कोई भी दो साल घूमने जा सकते हो, ठीक है। तो this is what this provision is all about. अब बात है हम लोग अगले प्रोविजन की तरफ, ईसॉप की तरफ, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन। ईसॉप क्या होता है? जब कोई एम्प्लॉय कंपनी ज्वाइन करता है तो कंपनी उसको वादा करती है कि भाई आप हमारे साथ इतने साल रहोगे तो हम आपको क्या देंगे, हमारी कंपनी के स्टॉक्स देंगे सस्ते में, जबकि मार्केट वैल्यू उसकी बहुत ज्यादा होती है। Suppose market value, fair market value सौ रुपया है, तो कंपनी उसको बोलती है हम आपको ईसॉप कितने में दे देंगे, आप कितना पे करो, आप साठ रुपया पे करो, ठीक है, हम आपको सस्ते में देंगे कंसेशन। तो ये जो चालीस रुपया कंसेशन मिल रहा है ना, ये एम्प्लॉय के हाथ में क्या है, परक्विजिट है, और वो एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल है। तो ये नंबर्स के साथ खेलना है यहाँ पर, बस और कुछ नहीं है। शेयर का वैल्यू कितना है, सौ रुपया, आप कितना पे कर रहे हो, साठ रुपया, तो चालीस रुपया आपको फायदा मिला कि नहीं मिला कंपनी की तरफ से? मिला, तो वो चालीस रुपया आपके हाथ में टैक्सेबल है। अब सवाल ये उठ रहा है, दो सवाल यहां पर उठेंगे, ये एफएमवी किस दिन की लेना है? एफएमवी आपको लेना है उस दिन की जिस दिन एम्प्लॉय ऑप्शन एक्सरसाइज करता है कि हाँ मुझे ईसॉप चाहिए, कंपनी ऑफर करती है, उसके बाद कंपनी बोलती है, उसको एक ऑप्शन देती है, लेना है तो ले, नहीं लेना है मत ले, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। तो एम्प्लॉय बोलता है नहीं मुझे ईसॉप चाहिए, तो जिस दिन वो ऑप्शन एक्सरसाइज करता है उस दिन की आपको एफएमवी लेना है, ठीक है। और सर ये टैक्स कब लगेगा? टैक्स तब लगेगा जब हम आपको शेयर्स दे देंगे। सो मान लो अगर दिसंबर में उसने ऑप्शन एक्सरसाइज किया पंद्रह दिसंबर को, तो एफएमवी पंद्रह दिसंबर की लेनी होगी। लेकिन टैक्स कब लगेगा? टैक्स तब लगेगा जब उसको शेयर्स दे देंगे। मान लो शेयर्स हमने मार्च में दिया तो टैक्स फिर मार्च में लगेगा, दिसंबर में नहीं लगेगा। तो एफएमवी आपको लेना है on the date of exercising the option, लेकिन टैक्स कब लगेगा? जब शेयर्स एम्प्लॉय को अलॉट हो जाएंगे, मिल जाएंगे, तब टैक्स लगेगा एम्प्लॉय के हाथ में। आगे जाकर सर एम्प्लॉय ने इसको बेचा तो उसको कैपिटल गेन्स लगेगा? हाँ लगेगा, शेयर्स बेचने पे कैपिटल गेन्स लगता है। तो सर अगर सपोज उसने अगर पांच सौ रुपए में बेचा तो सेलिंग प्राइस पांच सौ, यस सेलिंग प्राइस पांच सौ, सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लेगा? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 60 लेगा कि 100 लेगा? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन गवर्नमेंट बोलती है 100 लेने का, 60 लेगा तो क्या 40 रुपीस पे वापस से टैक्स लग जाएगा। ऑलरेडी उसने पहले 40 रुपीस का परक्विजिट पे टैक्स भरा है इनकम फ्रॉम सैलरी में, अब वापस से आप उसके सिक्सटी फोर्टी रुपीस पे टैक्स नहीं लगा सकते हो। तो जो भी एफएमवी उसने लिया था पहले वो एफएमवी बन जाएगा आगे जाकर उसका व्हाट, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने इसमें एक अमेंडमेंट लाया है फॉर स्टार्टअप असेसीज। जो एम्प्लॉय स्टार्टअप कंपनी के एम्प्लॉइज है, नॉर्मल कंपनी के नहीं। देखो रिलायंस इंडस्ट्री नॉर्मल कंपनी, कोई स्टार्टअप नहीं है, बहुत पुरानी कंपनी है। लेकिन अगर आप स्टार्टअप के एम्प्लॉय है, लाइक जोमैटो के एम्प्लॉय हो या तो आप ओला उबर एक्सेट्रा इसके एम्प्लॉय हो, तो ये सब स्टार्टअप्स है, ठीक है। तो स्टार्टअप्स के एम्प्लॉय के लिए गवर्नमेंट ने बोला है कि ईसॉप का टैक्स आज नहीं लगेगा, बल्कि हम आपको इसको डेफर कर देंगे। कितना डेफर करेंगे? गवर्नमेंट ने बोला है ये तीन डेट दे रहे हैं हम, उस पर चौदह दिन ऐड करना है। ये तीनों डेट पे 14 डेज ऐड करना है, विच एवर इज अर्लीस्ट, जो भी अर्लीस्ट डेट, मैंने पूरा एग्जांपल लिखवाया हूं क्लास में, जाकर चेक करना और बुक ओपन करके सुनो अगर लेक्चर सुनना है तो। तो ये तीन डेट दिया हमने स्टार्टअप के एम्प्लॉइज के लिए, इन तीनों में से जो अर्लीस्ट डेट होगा उस पर चौदह दिन ऐड करना होगा और फिर जाकर तब आपको टैक्स देना है, आपको टैक्स आज नहीं देना है। तो क्या डेट है? सबसे पहला है after expiry of 48 months from the end of relevant AY. मान लो प्रीवियस ईयर 23 24 में आपको शेयर्स अलॉट हुए, तो एवाई पता लगाओ। एवाई कौन सा हो गया? 24 25। प्रीवियस ईयर 23 24 में शेयर्स अलॉट हुए तो एवाई कौन सा हो गया? एवाई हो गया 24 25। तो एवाई के एंड से 4 साल, एवाई के एंड से एक्सपायरी 48 मंथ्स, तो एआई के एंड से 48 मंथ्स कब खत्म होगा? 31 मार्च 2029। उस पे 14 दिन ऐड करो तो क्या डेट आ जाएगी? 14 अप्रैल 2029, 2029। ये हमारी पहली डेट होगी। सेकंड, डेट ऑफ सेल, अगर उससे पहले बेच दिया तो उससे पहले, तो डेट ऑफ सेल पे 14 दिन ऐड कर दो। थर्ड, जब एम्प्लॉय ने कंपनी छोड़ दिया, जब कंपनी छोड़ा उस पर 14 दिन ऐड कर दो। विच एवर इज अर्लीस्ट, उस हिसाब से आपको टैक्स लगेगा। इस पे मैंने पूरा प्रॉपर एग्जांपल आपको क्लास में बनाकर दिया है, जाकर चेक कर लेना, ठीक है। एक बार देख लो। और नीचे इसका कैपिटल गेन्स का इंप्लीकेशन मैंने आपको बता दिया कि आपको कॉस्ट क्या लेना है, एफएमवी लेना है हंड्रेड रुपीज, वो आपका आगे जाकर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं towards the next thing and that is education facility. अगर एम्प्लॉयर एजुकेशन फैसिलिटी देता है तो उसका क्या ट्रीटमेंट है? तो देखो, अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को एजुकेशन फैसिलिटी दे रहा है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, एम्प्लॉय को दे रहा है तो ज्यादा सोचने का ही नहीं, एग्जेम्प्ट है। एम्प्लॉय के बच्चे को दे रहा है तो गौर से सुनना, और एक हजार रुपए तक का पर मंथ पर चाइल्ड एग्जेम्प्ट होगा, वो भी अगर एम्प्लॉयर का खुद का इंस्टीट्यूशन है तो, या तो कोई ऐसे इंस्टीट्यूशन में एजुकेशन दे रहा है जिसका एम्प्लॉयर का उसके साथ क्या है, अरेंजमेंट है। तो एम्प्लॉयर अगर आपको एम्प्लॉय को दे रहा है एजुकेशन कुछ फैसिलिटी तो वो तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। आपके बच्चों को दे रहा है तो एक हजार रुपया पर मंथ पर चाइल्ड एग्जेम्प्ट होगा, वो भी अगर एम्प्लॉयर खुद के इंस्टीट्यूशन में दे रहा है या कोई ऐसे इंस्टीट्यूशन में दे रहा है जिसके साथ एम्प्लॉयर का अरेंजमेंट है तो एग्जेम्प्ट है। अच्छा, इसके अलावा अगर कोई रिलेटिव को दे रहा है, बीवी को, अगर माँ बाप को, भाई बहन को, तो फिर तो पूरा का पूरा टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, चेक कर लो, ठीक है। अब यहाँ पर छोटे छोटे परक्विजिट्स हैं जिसपे एक एक करके फटाफट बात करेंगे हम लोग, सबके ऊपर डिटेल में बात करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। सबसे पहले अगर एम्प्लॉयर आपको क्या दे रहा है, डोमेस्टिक सर्वेंट दे रहा है, नौकर वॉकर दे रहा है, तो वो फुल्ली टैक्सेबल है, नौकर की सैलरी वैलरी वो भर रहा है, ठीक है, अपने जेब से, वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद एम्प्लॉयर आपको घर, घर, घर की जरूरत की चीजें दे रहा है, गैस, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर सप्लाई दे रहा है, तो ये सब कुछ आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अब ये तीसरा वाला पॉइंट बहुत ज्यादा गौर से सुनना, क्योंकि यहाँ पर न्यू रेजिम ओल्ड रेजिम का नाटक आ गया है।
अगर एम्प्लॉयर आपको लंच या रिफ्रेशमेंट दे रहा है, बहुत गौर से सुनना, तो ये पचास रुपए तक पर मील एग्जेम्प्ट है if the lunch is provided in office premises और थ्रू पेड वाउचर। गौर से सुनना, अगर लंच ऑफिस प्रेमाइस में दे रहा है एम्प्लॉयर आपको या पेड वाउचर के थ्रू दे रहा है तो आपके हाथ में पचास रुपया पर मील एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर टैक्सेबल है, ठीक है। इसके अलावा फूड और non alcoholic beverages are provided in working areas in remote areas. Remote areas में अगर वो आपको खाना दे रहा है, नॉन अल्कोहलिक बेवरेज मतलब थम्सअप वम्सअप कोक वोक दे रहा है, ठीक है, और ऑफशोर इंस्टॉलेशन मतलब कोई रिग विग पे जो, जो तेल वेल निकालने के लिए समंदर के अंदर जाते हैं वहां पर कुछ दे रहा है, तो वो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है। कहां कहां फुल्ली एग्जेम्प्ट है? रिमोट एरिया में खाना दे रहा है और पीने के लिए कुछ दे रहा है, पीने के लिए क्या दे रहा है समझ जाना, ठीक है, गलत गलत नहीं सोचने का लाइफ में। और साथ साथ में ऑफशोर इंस्टॉलेशन में, ऑफशोर इंस्टॉलेशन वो होता है जहां पर समंदर के अंदर जाके आप रिग विग के अंदर ऑयल निकालते हो, ठीक है, समंदर के अंदर रिग इंस्टॉल करते हो, ऑयल निकालते हो, उसको बोलते हैं ऑफशोर इंस्टॉलेशन। वहां जाकर कुछ दे रहा है खाना पीने के लिए तो वो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, ठीक है। अब इसके अंदर जो ये पेड वाउचर के थ्रू आपको मिल रहा है ना, पेड वाउचर के थ्रू, ये गवर्नमेंट से ना बर्दाश्त नहीं हो रहा है। गवर्नमेंट से देखो इतनी छोटी छोटी चीज भी बर्दाश्त नहीं होती, कितने छोटे दिल वाले लोग। एग्जेम्पशन फ्री फूड जो दे रहा है ना आपको, और ये जो नॉन अल्कोहलिक बेवरेज दे रहा है ना आपको वो, तो अगर वो पेड वाउचर के थ्रू देगा ना, किसके थ्रू देगा? पेड वाउचर के थ्रू, तो फिर वो न्यू रेजिम में अवेलेबल नहीं है, चेक करो, वो न्यू रेजिम में टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है, सॉरी फॉर that, ठीक है। <clears throat> इसलिए मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे ग्रीन में लिख दिया है, चेक करो। <clears throat> Last but not least, tea या स्नैक्स दे रहा है तो वो तो हमेशा एग्जेम्प्ट है। टी या snacks in working hours, after working hours देगा तो वो भी टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अब एम्प्लॉयर अगर आपको गिफ्ट देता है, वाउचर देता है, टोकन देता है, तो इसमें देखो आपको मैंने बताया था पांच हजार रुपए तक का गिफ्ट देता है तो एग्जेम्प्ट है। देखो इसमें मैंने आपको बताया था दो ट्रीटमेंट है, अगर पांच हजार से ज्यादा देता है तो आप दो चीज कर सकते हो, एक चीज बोल सकते हो कि पूरा टैक्सेबल है, एक चीज बोल सकते हो कि पांच हजार तक माफ है, पांच हजार के ऊपर टैक्सेबल है, ठीक है। ये दोनों पॉसिबिलिटी आप कर सकते हो, इंस्टीट्यूट भी दोनों पॉसिबिलिटी करता है, ठीक है। उसके बाद अगर टेलीफोन या मोबाइल फोन का बिल भरता है अगर एम्प्लॉयर आपके लिए तो वो not taxable है, माफ है। स्कॉलरशिप देता है आपके बच्चों को तो वो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। गुड्स बेचता है एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। टैक्स और non monetary perquisite paid by employer, अगर एम्प्लॉयर आपके नॉन मॉनेटरी परक्विजिट का टैक्स भर रहा है, आपके रेंट फ्री फर्निश अकोमोडेशन का टैक्स भर रहा है, तो वो भी आपके हाथ में क्या है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है, ठीक है। उसके अलावा अगर एम्प्लॉयर आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी दे रहा है, airline transport facilities to employees, airline railway employees को फुल्ली एग्जेम्प्ट है, अदर एम्प्लॉइज को फुल टैक्सेबल है। तो अगर आप एयरलाइन और रेलवे एम्प्लॉय हो, एयरलाइन के या रेलवे के एम्प्लॉय हो, तो वो आपको अगर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी दे रहा है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। होता है ना कि, अ, स्पाइस जेट वाले अपने एम्प्लॉइज लोगों को क्या देते हैं, फ्री में टिकट देते हैं, या तो इंडियन रेलवे अपने एम्प्लॉइज को फ्री में टिकट देती है, बोलती है ट्रैवल करो, वो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। अदर एम्प्लॉइज को दे रहे हो, एयरलाइन और रेलवे के एम्प्लॉय नहीं हो, उनको टैक्सेबल, उनके, उनको फ्री में दे रहे हो तो उनके केस में टैक्सेबल है, ठीक है। आते हैं अभी सबसे इंपॉर्टेंट परक्विजिट की तरफ, that is motor car, motor car, motor car. अब मोटर कार में चार अलग कैटेगरी है, category A, category B, category C और फिर कैटेगरी डी। इन चारों के बारे में एक एक करके हमको बात करना पड़ेगा। सबसे पहले अगर कार आपको मिल रही है एक्सक्लूसिवली फॉर ऑफिस यूज, आपको कार एम्प्लॉयर दे रहा है एक्सक्लूसिवली फॉर ऑफिस यूज, तो वो तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, उसमें ज्यादा सोचने का ही नहीं, आंख बंद करके बोलने का एग्जेम्प्ट है, क्योंकि कंपनी ने मुझे कार क्यों दी है, मेरे मजे मारने के लिए नहीं दी है, कंपनी ने मुझे कार दी है एम्प्लॉय के काम के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए, बिजनेस के लिए, कंपनी के काम के लिए, तो वो तो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा।
अब car is used fully for personal use, personal use के लिए कार अगर पूरा पर्सनल यूज के लिए तो फिर कितना टैक्सेबल होगा, तो उसमें भी चेक करना पड़ेगा कार एम्प्लॉयर की है या कार एम्प्लॉयर ने रेंट पर लेकर आपको दिया है। कार अगर एम्प्लॉयर की है तो ten percent of tax, ten percent of the cost आपके हाथ में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। और अगर कार रेंट पे लिया है तो जितना भी रेंट एम्प्लॉयर ने भरा है वो आपके हाथ में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, be very careful. Car employer ने आपको दिया फुल्ली पर्सनल यूज, तो चेक करने का कार एम्प्लॉयर की खुद की है कि कार एम्प्लॉयर ने भी रेंट पर लेकर आपको दिया है, तो रेंट पर लेकर दिया है तो जितना भी रेंट पे किया वो आपके हाथ में टैक्सेबल, और अगर खुद की है कार उसकी तो ten percent of the cost आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा। प्लस एम्प्लॉयर ने साथ साथ में कार के साथ साथ पर्सनल यूज के लिए कार तो दिया, लेकिन साथ साथ में अगर ड्राइवर भी दिया तो ड्राइवर की सैलरी भी उसमें ऐड करने का, और रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्ज भी अगर एम्प्लॉयर पे कर रहा है तो वो भी आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें ऐड करना पड़ेगा अगर एम्प्लॉयर पे कर रहा है। अगर ड्राइवर की सैलरी तुम खुद पे कर रहे हो, रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्ज तुम खुद पे कर रहे हो, तो फिर कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिर आपके ऊपर किसी ने कोई एहसान नहीं किया, आप अपनी जेब से अपना खुद का पैसा दे रहे हो तो वो थोड़ी टैक्सेबल हो सकता है। नेक्स्ट, अगर कार पार्टली ऑफिस के लिए यूज हो रही है, पार्टली पर्सनल यूज के लिए हो रही है, लेकिन कार एम्प्लॉय की है, गौर से सुनना, कार एम्प्लॉय की है, एम-, मेरी कार है, एम्प्लॉय की कार है, और मालिक बोल रहा है थोड़ा बिजनेस के लिए भी यूज कर लेना यार, तू यार थोड़ा सा बिजनेस के लिए भी यूज किया कर, अपनी पर्सनल कार यूज कर, ठीक है। अब इसमें अगर रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी एम्प्लॉय दे रहा है, देखो कार मेरी, रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी मैं दे रहा हूं, तो ऑब्वियसली मैं दूँगा खुद के लिए रिपेयर एंड मेंटेनेंस, तो वो थोड़ी टैक्स हो सकता है यार, कोई मेरे लिए कोई दूसरा देगा तो वो मेरे हाथ में टैक्स होगा ना, मैं खुद की कार का खुद रिपेयर एंड मेंटेनेंस दे रहा हूं तो थोड़ी टैक्स लगा सकती है। अच्छा, अगर रिपेयर एंड मेंटेनेंस एम्प्लॉयर दे रहा है तो फिर कितना टैक्सेबल वैल्यू होगा चेक करो। तो फिर गवर्नमेंट ने यहां पर उसका बोला है जितना भी रिपेयर एंड मेंटेनेंस एम्प्लॉयर ने पे किया उसमें से अगर आपकी कार सोलह सौ सीसी तक है तो अठारह सौ रुपया पर मंथ आपको माइनस कर देना, उतना एग्जेम्पशन दे रहे हैं हम। और अगर सोलह सौ सीसी से ज्यादा है तो चौबीस सौ रुपया पर मंथ का हम आपको क्या दे देंगे, एग्जेम्पशन दे देंगे, चेक कर लो, ठीक है। <clears throat> तो रिपेयर एंड मेंटेनेंस जितना भी एम्प्लॉयर ने पे किया है, कार किसकी है, एम्प्लॉय की है। रिपेयर एंड मेंटेनेंस कौन पे कर रहा है, एम्प्लॉयर। तो जितना भी पे करेगा उसमें से अठारह सौ या चौबीस सौ माइनस करना पड़ेगा डिपेंडिंग अपॉन the CC, ठीक है। अब चौथा ऑप्शन क्या बचता है, कार पार्टली ऑफिस के लिए यूज हो रही है, पार्टली, पार्टली पर्सनल, और कार भी एम्प्लॉयर की है, एम्प्लॉयर की, कार भी एम्प्लॉयर की, यूज भी एम्प्लॉयर के लिए हो रही है और मेरे पर्सनल पर्पस के लिए भी हो रही है। तो यहां पर गवर्नमेंट ने अभी आपको क्या बताया, अगर रिपेयर एंड मेंटेनेंस एम्प्लॉय पे करता है तो यहां पर डायरेक्टली टैक्सेबल अमाउंट है। देखो यहां पर जो अमाउंट दिया है ना, या एग्जेम्पशन का अमाउंट दिया है, और यहां जो अमाउंट दिया है ना, यहां टैक्सेबल अमाउंट दिया है, तो दोनों में फर्क है। पॉइंट नंबर सी में आपको कितना एग्जेम्प्ट होगा वो बताया, पॉइंट नंबर डी में आपको कितना टैक्सेबल होगा ये बताया। तो यहां पर कितना टैक्सेबल होगा, कार किसकी, एम्प्लॉयर की। यूज क्या कर रहा हूं, पर्सनल और बिजनेस दोनों यूज के लिए कर रहा हूं। अब इसमें चेक करना पड़ेगा रिपेयर एंड मेंटेनेंस कौन पे कर रहा है। अगर एम्प्लॉय पे कर रहा है तो ऑब्वियसली कम टैक्सेबल होना चाहिए, तो छह सौ और नौ सौ टैक्सेबल है डिपेंडिंग अपॉन सोलह सौ या सोलह सौ के ऊपर है, ठीक है, सीसी। और अगर एम्प्लॉयर पे कर रहा है तो ज्यादा टैक्सेबल होना चाहिए क्योंकि मुझ पर एहसान ज्यादा हो रहा है, तो अठारह सौ और 2400 टैक्सेबल है। अब इन सब के साथ साथ एम्प्लॉयर अगर आपको ड्राइवर भी देता है तो 900 रुपीज पर मंथ का ड्राइवर का भी आपको ऐड करना पड़ेगा। और एक से ज्यादा व्हीकल अगर प्रोवाइड करता है which is for partly personal and partly office, then one car will be taxable as above, इसकी तरह टैक्स होगा, and other will be taxable as what, as your personal car, other will be taxable as your personal car, मतलब इस कार के हिसाब से टैक्सेबल होगा। तो एक से ज्यादा कार अगर एम्प्लॉयर देता है तो एक पॉइंट नंबर डी के हिसाब से होगा और एक पॉइंट नंबर बी के हिसाब से टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। Last but not least, last perquisite है यहां पर, एम्प्लॉयर ने आपको कुछ मूवेबल असेट्स बेचा, बेचा, सेल किया, तो एम्प्लॉयर ने अगर आपको कुछ बेचा तो आपको क्या करना है पता है, कितने में बेचा वो सेलिंग प्राइस निकालो, कंपेयर करो उसकी डब्ल्यूडीवी से, जितना भी डिफरेंस होगा वो आपके हाथ में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल परक्विजिट, ठीक है। तो उसकी डब्ल्यूडीवी कैसे निकालने का सर, तो कंप्यूटर और लैपटॉप के लिए गवर्नमेंट ने बोला है WDV will be computed at 50% as per the WDV method, 50% लेना पड़ेगा डेप्रिसिएशन को, ठीक है। अच्छा, कार के लिए डब्ल्यूडीवी मेथड के हिसाब से 20% ऑफ डब्ल्यूडीवी, 20% के हिसाब से आपको डब्ल्यूडीवी लेना पड़ेगा। <clears throat> बाकी सब एसेट्स के लिए 10% एसएलएम लेना पड़ेगा। तो सिर्फ कंप्यूटर, लैपटॉप और कार के लिए डब्ल्यूडीवी मेथड है, बाकी कोई भी असेट्स अगर कंपनी आपको बेचती है तो उसका आप डब्ल्यूडीवी कैसे निकालोगे, एसएलएम के हिसाब से निकालोगे, 10% के हिसाब से। अच्छा, डेप्रीसिएशन कितने पीरियड के लेना है, कंप्लीटेड ईयर के लिए लेना है, बी वेरी केयरफुल। अगर 2 साल और 3 महीने यूज करने के बाद बेचा तो 2 साल का ही डेप्रीसिएशन माइनस करने का, 2 साल और 11 महीने के बाद बेचा तो भी 2 साल का ही डेप्रीसिएशन माइनस करने का, 3 साल का नहीं करने का, कंप्लीटेड ईयर का डेप्रीसिएशन लेने का, ज्यादा मगजमारी नहीं करने का, ठीक है। चेक कर लो प्लीज सब लोग। <clears throat> इसके बाद नेक्स्ट वाला एक अग्निवीर कॉर्पस फंड जो इंडियन आर्मी में भर्ती के लिए लोगों के लिए गवर्नमेंट ने बनाया कि जो भी इंडियन आर्मी में भर्ती होगा उसके लिए गवर्नमेंट एक अग्निवीर कॉर्पस फंड खोलेगी, उसमें गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करेगी। जो भी गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करी है, जैसे 1 लाख रुपया गवर्नमेंट ने कंट्रीब्यूट किया पूरे साल में, वो आपका परक्विजिट, वो आपकी इन सैलरी में ऐड हो जाएगा। और फिर बाद में आपको eighty C C H subsection 2 के अंदर उसका क्या मिल जाएगा, डिडक्शन मिल जाएगा, जिसके बारे में हम लोग चैप्टर 6 में बात कर लेंगे, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं सैलरी के डिडक्शन के बारे में। सैलरी में 3 डिडक्शन मिलते हैं मैक्सिमम आपको। सबसे पहला standard deduction 50,000 rupees maximum compare with amount of salary whichever is lower, और ये दोनों रेजिम में आपको मिलेगा। पहले पिछले साल तक ये सिर्फ और सिर्फ ओल्ड रेजिम में मिलता था, न्यू में नहीं मिलता था, लेकिन अब फाइनेंस एक्ट 23 में बोल दिया है गवर्नमेंट ने, फाइनेंस एक्ट 23 में कि ये दोनों रेजिम में आपको बेनिफिट मिलेगा, डोंट वरी अबाउट it, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड डिडक्शन का बेनिफिट दोनों रेजिम में मिलने वाला है। अब प्रोफेशनल टैक्स और एंटरटेनमेंट अलाउंस का जो है बेनिफिट है ना, ये सिर्फ और सिर्फ ओल्ड रेजिम में मिलने वाला है, ये आपको न्यू रेजिम में नहीं मिलेगा। बहुत बहुत निराशाजनक है, ये आपको न्यू रेजिम में नहीं मिलने वाला, ये सिर्फ और सिर्फ ओल्ड रेजिम में मिलेगा। अब प्रोफेशनल टैक्स का क्या डिडक्शन है, देखो अगर एम्प्लॉयर भरता है तो दो इफेक्ट आएगा, पहले तो उसको इनकम में ऐड करो और फिर बाद में आपको नीचे ग्रॉस सैलरी से उसको माइनस करना पड़ेगा। अगर एम्प्लॉय पे करता है तो फिर इनकम में ऐड करने की जरूरत नहीं, एक ही इफेक्ट आएगा, उसको डायरेक्टली क्या करो, सैलरी में से डिडक्ट कर दो, ठीक है। तो एम्प्लॉयर पे करता है तो दो इफेक्ट, एम्प्लॉय पे करेगा तो एक इफेक्ट, ठीक है। अब अगर एंटरटेनमेंट अलाउंस का डिडक्शन भी आपको दोनों में नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ ओल्ड में मिलेगा, न्यू में गवर्नमेंट ने मना कर दिया है। तो एंटरटेनमेंट अलाउंस के लिए गवर्नमेंट ने क्या बेनिफिट दिया है, ये सबसे पहले आपको सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को मिलेगा, बाकी सबको नहीं मिलता है। गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए बेनिफिट है।
दूसरा, कितना बेनिफिट मिलेगा? नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को कितना मिलेगा? Maximum 5000 compare with 20% of basic salary, compare with कितना आपको एक्चुअल में एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला, which ever is lower. तो जो भी एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला compare with 20% of basic salary, compare with 5000, whichever is lower, उतना आपका क्या हो जाएगा, एंटरटेनमेंट अलाउंस माफ हो जाएगा। चेक कर लो, बाकी टैक्सेबल। अब आखिर में मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए आसानी के लिए एक बताया कि सैलरी का डेफिनेशन कैसे सेक्शन बाय सेक्शन बदलता है। कुछ केसेस में सैलरी का डेफिनेशन में सिर्फ बेसिक सैलरी लेना होता है, आ, आ, कुछ केसेस में basic plus DA in terms and DA not in terms दोनों लेना होता है, कुछ केसेस में basic plus DA in terms plus commission on turnover, कुछ केसेस में basic DA in terms bonus, taxable allowance, all other commission, other monetary perquisites excluding what perquisites. ठीक है, तो मैंने ये आपको बस आपके नॉलेज के लिए लिस्ट बना के डाल दिया ताकि आपको थोड़ी आसानी हो जाए कि अलग-अलग मैक्सिमम जगहों पर यही काम आता है। देखो मैक्सिमम जगहों पर यही काम आएगा, ये वाला basic plus DA in terms plus percentage वाला कमीशन, मैक्सिमम जगहों पर ये काम आएगा। कुछ जगहों पर सैलरी का डेफिनेशन थोड़ा थोड़ा बदलता है तो वो आपको यहां पर दिख जाएगा। ठीक है, I hope it is clear to all of you. One last thing जो मैंने आपको बहुत बाद में कराया था टैक्स रेट के चैप्टर के बाद, लेकिन मैं आज आपको अब भी करा दूंगा क्योंकि अभी आपको टैक्स रेट्स आता है तो समझने में दिक्कत नहीं होगी। अगर 2012 की अरियर सैलरी मुझे आज मिलती है तो मैं उस पर गवर्नमेंट आपको कुछ रिलीफ देगी। 2012 की अरियर सैलरी से 2012 की 2 लाख रुपए की सैलरी मुझे मिली नहीं थी, वो मुझे आज मिल रही है 2023-24 में, तो गवर्नमेंट बोलती है हम आपको कुछ रिलीफ देंगे। कितना रिलीफ देंगे? स्टेप नंबर 1, सबसे पहले आपको टैक्स निकालना पड़ेगा। कैसे? टोटल इनकम निकालो, करंट ईयर का टैक्स निकालो 23-24। ये स्टेप नंबर 1 23-24 के लिए, 23-24 के लिए आपको टैक्स निकालना पड़ेगा। Total income including, including additional salary. आपकी टोटल इनकम में 2012 की सैलरी ले लो, 12-13 की मान लो, 2012-13 की सैलरी 23-24 में मिल रही है, तो 12-13 की सैलरी इंक्लूड करो, टैक्स निकालो। उसके बाद 12-13 की सैलरी एक्सक्लूड करो, टैक्स निकालो। आ गया, आ गया, ए माइनस बी निकालो, स्टेप नंबर 2 हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले करंट ईयर की इनकम में उसको इंक्लूड करने का, टैक्स निकालने का, पॉइंट नंबर ए। फिर करंट ईयर की इनकम से वो 12-13 की सैलरी को एक्सक्लूड करो, टैक्स निकालो, point number B, A minus B आ गया, पॉइंट नंबर स्टेप नंबर 2। ठीक है, अब, अब 12-13 में जाओ, 12-13 में जाओ और 12-13 में ये सैलरी को ऐड करो, ये जो 12-13 की सैलरी है ना, 12-13 में ऐड करो, टैक्स निकालो। फिर 12-13 में से ये सैलरी को माइनस करो, टैक्स निकालो, सैलरी को माइनस करो, ये 12-13 की सैलरी में से माइनस करो। जैसे अभी करंट ईयर में किया ना, वैसे अभी 12-13 में जाके करना है। ए माइनस बी वापस से निकालो, स्टेप नंबर 4 आ गया। ठीक है, अब स्टेप नंबर 2 में जो आंसर आया और स्टेप नंबर 4 में जो आंसर आया, इन दोनों का डिफरेंस ले लो और इन दोनों का जो भी डिफरेंस होगा वो आपको रिलीफ मिल जाएगा 89(1 के अंदर। ठीक है, this, this is what this small provision is all about. इसके ऊपर एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी कराया, question number 25 in our question bank, जाकर चेक कर लेना सब लोग फटाक से। ठीक है, so that's it, this is what this great topic is all about, salary. और जैसे कि मैंने आपको ड्यूरिंग द रिवीजन बोला और ड्यूरिंग द क्लास भी बोला था कि जो अमेंडमेंट अगर इंस्टीट्यूट आगे जाकर लाएगा तो मैं करवा दूंगा, don't worry, वो मैं करवा दूंगा, don't worry. ठीक है, सिंप्लीफाइड वर्जन में करा दूंगा। इंस्टीट्यूट ने अपनी वेबसाइट पे board of studies knowledge portal में अमेंडमेंट के अंदर अलग से एक शीट ऐड किया है जिसमें कुछ अमेंडमेंट्स आए, 10-12 पेज है, कुछ बहुत ज्यादा नहीं, don't worry, वो मैं एक घंटे के अंदर सब कुछ आपको करवा दूंगा, don't worry about it. ठीक है, so take care all of you, ध्यान रखो सब लोग अपना। मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोगों को बहुत मजा आया होगा और अगर मजा आया है तो इस मजे वाले सेशन का फायदा उठाओ। फायदा कैसे उठाओगे? मैक्सिमम बार इसको देखते रहो, जितना हो सकता है उसको देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो, और अपनी क्वेश्चन बैंक के अंदर जो 32 क्वेश्चंस हमने किए सैलरी के, उसको कंटिन्यूसली प्रैक्टिस करते रहो। हो सके तो एक दो बार लिख कर भी प्रैक्टिस करो अगर हो सके तो। मेरी मानो ये अगले कुछ महीने आपकी जिंदगी के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मंथ्स हैं। इन अगले कुछ महीनों में अगर आप अच्छे से एफर्ट्स डालोगे तो आपकी, आपका जीवन बहुत आसान हो जाएगा, बिलीव मी। ये एक शॉर्ट टर्म पेन लेना है आप सबको, अगर आपको जीवन में लॉन्ग टर्म गेन चाहिए तो। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म गेन नहीं चाहिए तो शॉर्ट टर्म में मजे मारो, आराम करो, एंजॉय करो लाइफ। लाइफ ऐसे नहीं चलती है बेटा। लाइफ में आपको शॉर्ट टर्म पेन लेने पड़ते हैं, हर इंटरवल के बाद शॉर्ट टर्म पेन लेने पड़ेंगे तो ही आपको लॉन्ग टर्म गेन मिलेंगे। ये आपके शॉर्ट टर्म पेन की शुरुआत हो चुकी है। इसको पेन की तरह मत लो, इसको मजे की तरह लो, सब्जेक्ट को सब्जेक्ट की तरह मत लो, एक तकलीफ की तरह मत लो, नॉलेज की तरह लो कि ये मैं पढ़ रहा हूं, मुझे नॉलेज आएगी, ये नॉलेज आपको जीवन में जरूर काम आएगी। आप बोलोगे एग्जाम में क्या नॉलेज काम आता है, सम्स तो करना है। हो सकता है एग्जाम में शायद इतना नॉलेज ना काम आए, लेकिन आप ये चीज याद रखना, आपको जीवन में कभी ना कभी एक्सेल करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए नॉलेज जरूर काम आएगी। सो गिव योर बेस्ट। आठ घंटा पढ़ रहे हो तो उसको बढ़ाओ, दस घंटा पढ़ो, दस घंटा पढ़ रहे हो तो बारह घंटा पढ़ो, बारह घंटा पढ़ रहे हो तो चौदह घंटा पढ़ो, इफेक्टिवली पढ़ो। एक बार बैठ जाते हो तो तीन चार घंटे तक उठना नहीं, उठना नहीं, तीन, तीन घंटा तो मिनिमम ब्रेक लेने के लिए, तीन घंटे तक तो सोचने का भी नहीं ब्रेक लेना है तो। उसके बाद पंद्रह बीस मिनट आधा घंटे का ब्रेक ले लो, फिर तीन घंटे बैठ जाओ, फिर पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा ब्रेक ले लो, फिर तीन घंटा, ऐसे तीन चार सेशन दिन में कम से कम मारो। So that will be much more than enough for all of you, ठीक है। So till then take care all of you. अभी हमारे तीन बड़े टॉपिक हो चुके हैं, PGBP revised, capital gains revise, salary revise. Fifty percent से ज्यादा सिलेबस रिवाइज हो चुका है। अभी बस एक ही बड़ा टॉपिक है, वो है आपका टीडीएस। वो एक बार रिवाइज हो जाएगा तो बस बाकी एक दो लेक्चर के अंदर बाकी पूरा सिलेबस आपका रिवीजन हो जाएगा। And again we are first in India to upload the revision videos so fast for our dear students. So take care all of you and take maximum advantage of these revision videos. Take care all of you. Bye.